Very good evening to all of you. A very good evening once again to everybody and welcome to the BYJU'S exam prep. नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है BYJU'S एग्जाम प्रेप पर। मेरा नाम है अभिषेक सिंह और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं इस सेशन में जिसमें हम लोग आज चर्चा करेंगे 100 एमसीक्यूज के बारे में। तो दोस्तों, बिहार पीएससी के सीडीपीओ एग्जाम के लिए एक संपूर्ण महारिवीजन श्रृंखला की शुरुआत हो चुकी है और इस श्रृंखला में 500 एमसीक्यूज भारतीय इतिहास, कला, संस्कृति से जुड़े हुए, जिनके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो फटाफट से सेशन को ज्वाइन कर लीजिए और जल्दी जल्दी एकदम स्पीड में बिल्कुल रफ्तार से 100 एमसीक्यूज आज हम लोग सॉल्व करने वाले हैं आप सबके लिए। तो एक्सप्लेनेशन के साथ साथ डिटेल्स भी रहेंगी, सब कुछ रहेगा। तो मेक it sure कि आप सभी लोग इस सेशन को फटाफट ज्वाइन कर लीजिए और अपने साथ साथ अपने दोस्तों को भी इस सेशन में ज्वाइन करवा लीजिए। Alright everyone, so let us start. But start करने से पहले एक चीज आप सभी लोगों को जरूर बताना चाहूंगा कि दोस्तों आज के दिन आपके पास मौका है कि you have to just get 20% flat discount summer 20 का कूपन कोड यूज करके, जिसमें कि आने वाले एग्जाम के लिए आपको मिलने वाली है विशेष छूट। ऑलराइट, और इतना ही नहीं बल्कि अगर अभी तक आपने हमारे आ, किसी भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है, अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है, तो मेक it sure कि आप उसे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। Alright, and let us start the first question. निम्नलिखित में से कौन सा स्थल प्रागैतिहासिक चित्रों के लिए प्रसिद्ध है? राइट, कौन सा स्थल प्रागैतिहासिक चित्रों के लिए प्रसिद्ध है? बाघ, बाघ, अजंता, कैमूर, अवती। तो दोस्तों इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब होगा option number, option number C, Kaimur. क्या होगा? कैमूर। ठीक है, तो जैसे ही आप ये प्रश्न देखते हैं आपको फटाफट से इसका जवाब देना है बिना ज्यादा डिले किए। ऑलराइट एवरीवन, तो राइट आंसर will be. तो दोस्तों बिहार में कैमूर हो गया, नेवादा हो गया, रोहतास हो गया, ये सब इलाके दरअसल में मशहूर हैं अपने प्रागैतिहासिक चित्रों के लिए। किसके लिए मशहूर हैं? प्रागैतिहासिक चित्रों के लिए मशहूर हैं। ठीक है, और भारत में कुछ मशहूर स्थल कौन कौन से हैं प्रागैतिहासिक चित्रों के लिए? तो ध्यान रखिएगा कि भारत में, भारत में मलाई रेंजेस से लेकर के और इसके अलावा भीमबेटका की रेंजेस हो गई, इसके अलावा जो है आ, मिर्जापुर में विंध्या रेंजेस हो गई, इसके अलावा आपको आ, बेलन घाटी सोनभद्र में तथा कैमूर बिहार में, इन सब जगहों से आपको प्रागैतिहासिक चित्र देखने को मिलते हैं। आगे बढ़ते हैं, दूसरा प्रश्न है, मनुष्य द्वारा प्रयोग की जानी प्रथम धातु कौन सी थी? कांस्य, लोहा, तांबा या पत्थर?
तो प्रथम धातु यानी कि द मेटल के बारे में पूछा गया है, तो फर्स्ट मेटल जो है वो कौन सा था भाई? फर्स्ट मेटल की अगर हम बात करेंगे दोस्तों तो वो था तांबा। कौन सा था? तांबा। ध्यान रखिएगा हमेशा कि तांबे के प्रयोग के वजह से, यहां तक कि तांबे का प्रयोग जो है वो पत्थर के साथ, पत्थर के साथ साथ प्रयोग किया गया तांबा, जिसके चलते एक ऐसा युग आता है जिसको कहा जाता है चालकोलिथिक एज। क्या कहा जाता है? चालकोलिथिक एज। ठीक है ना। Good everybody, those who have joined guys, जितने भी लोग जुड़ चुके हैं फटाफट से सभी लोग सेशन को शेयर भी कर दीजिए और बता दीजिए दोस्तों को कि भाई ये सेशन स्टार्ट हो गया है। विद ड्यू रिस्पेक्ट की थोड़ा सा डिले हुआ टेक्निकल ट्रबल के चलते, but it will not be happening, right? I hope so. Now लोहे को कई सब जो है लोहे को कई सभ्यताओं में इंट्रोड्यूस किया गया था, किसके द्वारा? तुर्कों के द्वारा, यूनानियों के द्वारा, हिटाइट्स के द्वारा या हूणों के द्वारा। तो किसके या कौन सी जाति का संबंध लोहे से सबसे अधिक माना जाता है? दोस्तों ये सवाल जो है ना, ये फैक्चुअल नेचर के अच्छे क्वेश्चंस में से एक है। तो तुर्क, ग्रीक या हिटाइट या हूण, इन चारों में से कौन सी ऐसी जाति है जिसको लोहे के, है ना, लोहे के इंट्रोडक्शन के लिए जिम्मेदार माना जाता है? तो गाइस इसका सही जवाब क्या होगा? फटाफट आंसर करिए जल्दी। इसका सही जवाब क्या होगा? Option number, option number C होगा, हिटाइट या हिट्टी। ओके, हिटाइट या हिट्टी। तो right answer option number C, Hittite. Alright, now दक्षिण भारत के महापाषाण मुख्य रूप से संबंधित हैं। The megalith of South India are mainly associated with. तो साउथ इंडिया का जो मेगालिथिक एज है किससे संबंधित है भाई? मध्य पाषाण युग यानी कि मीजोलिथिक, नवपाषाण यानी नियोलिथिक, ताम्रपाषाण यानी चालकोलिथिक या आयरन एज यानी कि लौह युग। तो क्या इसका होगा सही जवाब? फटाफट बताइए। दक्षिण भारत के महापाषाण मुख्य रूप से किससे संबंधित हैं? तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? इस प्रश्न का सही उत्तर होगा option number C, right, option number C, ताम्रपाषाण युग। हालांकि ध्यान रखिएगा कि नवपाषाण युग भी सही आंसर हो सकता है, लेकिन इसका आपको एक चीज का ध्यान रखना है कि जब हम बात करते हैं मेगालिथिक एज की, तो दोस्तों पुराने, राइट, पुराने डेट्स के अकॉर्डिंग मेगालिथिक एज का समय काल था लगभग हजार बीसी, राइट, राइट, लगभग हजार बीसी के आसपास।
यहां तक कि 3000 बीसी से लेकर के 1000 बीसी तक के आसपास की जो एज लिमिट है ये ओल्ड एनसीईआरटी में बताई गई है, ठीक है ना, कि मेगालिथिक एज की यही लिमिट है। कहीं ना कहीं पहले समकालीन या उसके लेटर पीरियड में उत्पन्न हुआ होगा, लेकिन जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हाल ही में तमिलनाडु में तथा दक्षिणी पूर्वी आंध्र प्रदेश के इलाकों में कई सारी नई खोजों की वजह से, और जिसमें यह भी देखा गया है कि मेगालिथिक एज के इलाकों से मेटल्स के यूज भी देखने को मिले हैं। तो क्यों, क्योंकि मेटल्स के यूज देखने को मिले हैं इसलिए that is the chalcolithic age, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा chalcolithic age is the right answer. किसी भी पुराने पब्लिकेशन में, पुरानी चीजों में देखेंगे तो नवपाषाण युग आंसर दिया रहेगा, इसका आपको ध्यान रखना है। निम्नलिखित में से कौन सी नवपाषाण संस्कृति की विशेषता नहीं है? पौधों की खेती, जानवरों को पालतू बनाना, कृषि के लिए लोहे का उपयोग या फिर गतिहीन खेती। तो इसका सही जवाब तो बहुत आसान है, बहुत ही इजी। नवपाषाण संस्कृति, ध्यान से सुनिएगा, नवपाषाण संस्कृति लोहे का प्रयोग नहीं करती थी। आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी होगा। तो दोस्तों ये ध्यान दीजिएगा कि इस पर क्वेश्चंस अगर बनते हैं तो इसी प्रकार के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, एग्जैक्टली इसी प्रकार के, एग्जैक्टली इसी टाइप। पुरातात्विक साक्ष्य किस ताम्रा, राइट, किस ताम्र पाषाण कालीन स्थल से, है ना, किस ताम्र पाषाण कालीन स्थल से निगम, कटाई या सिंचाई, इन सब के प्रमाण मिलते हैं? दाइमाबाद, इनाम गांव, नवदा टोली, रंगपुर। कौन सा चालकोलिथिक साइट ऐसा है जहां से सारे जो है अवशेष देखने को मिलते हैं? तो गाइज इसमें सही जवाब क्या होगा? सबसे उन्नत, सबसे उन्नत या सबसे डेवलप्ड अगर चालकोलिथिक साइट्स में कोई था तो वो था दाइमाबाद, वो था दाइमाबाद, ठीक है ना। तो ध्यान दीजिएगा इसमें दाइमाबाद जो है ये सबसे उन्नत स्थल माना जाता है, ठीक है ना। तो इसलिए इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब होगा option number A, option number A. भाई मेरे इनाम गांव और नौदा टोली, इन दोनों जगहों से, इन दोनों जगहों से सेटलमेंट्स के डेफिनेटली जो है अवशेष मिले हुए हैं, राइट। और तो और यहां तक कि अच्छे प्रकार के बर्तन या फिर जिसको अपन कहते हैं कि, है ना, जिसको अपन कहते हैं कि आ, मालवा वेयर, है ना, मालवा वेयर्स जो कि नवदा टोली, है ना, कायथ, इन सब जगहों से प्राप्त हुआ है। लेकिन शहरीकरण के उप जो लक्षण हैं वो दाइमाबाद से ही मिले हैं।
जो नस्ली रूप से होमोसेपियंस से अलग था उसको क्या कहा जाता है? होमिनिड, ओके, then Pithecanthropus या सिंथ्रोपस या इयोन्थ्रोपस, क्या कहा जाता है उसको? तो गाइज इसका सही जवाब आप सब लोग जानते हैं, आप सभी लोगों को पता होना चाहिए, अगर नहीं पता है तो इसको कहा जाता है होमिनिड। क्या कहा जाता है? होमिनिड, ठीक है ना। तो ये सवाल काफी चौंकाने वाले सवाल आ सकते हैं एग्जाम में आपको इस तरीके के कभी कभार, तो तैयार रहिएगा ऐसे क्वेश्चंस के लिए भी होमिनिड। और खासकर जैसे अभी आपने देखा ही होगा भाई कि बिहार पीएससी के पेपर लीक के बाद बीपीएससी की परीक्षा को, Prelims को रद्द कर दिया गया है, तो आप ये उम्मीद कर सकते हैं कि CDPO के, CDPO के टाइम पर ऐसा कुछ भी नहीं होने दिया जाएगा और शायद एक्स्ट्रा कड़ाई बरती जाए या मे बी कि एकदम लास्ट मौके पर क्वेश्चंस या पेपर वगैरह कुछ अपग्रेड किए जाएं, तो we can expect some tough questions, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? भारत में पुरापाषाण काल आग का उपयोग जानता है। दक्षिण भारत में गुंटूर, कुर्नूल जिलों में पुरापाषाण काल के जो है दाने या अनाज पाए जाते हैं। रोहतक पर्वतमाला मिर्जापुर जिलों में प्रागैतिहासिक चित्र पाए गए हैं। उत्तर भारत में ताम्र युग और प्रारंभिक लौह युग की पहचान की जा सकती है, लेकिन लौह युग दक्षिण भारत में पाषाण युग के तुरंत बाद आता है, ठीक है, तुरंत बाद आता है। ओके, तो बताइएगा इसमें से कि आपके हिसाब से कौन से, है ना, कौन से स्टेटमेंट सही नहीं है, कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है, ठीक है। हालांकि ये क्वेश्चन जो है वो पुराने, है ना, पुराने इंफॉर्मेशन के आधार पर सेट हुआ है, तो इसमें कम से कम दो ऐसे ऑप्शंस हैं, कम से कम दो ऐसे ऑप्शंस हैं जहां पर आपको आश्चर्य हो सकता है कि दो दो आंसर कैसे हो जाएंगे। ध्यान रखिएगा, पहले, है ना, अगर हम पहले की बात या पहले के जो हिस्टोरिकल रिसर्चेस थे उनकी ही बात करें तो गाइज ये बात सही है, है ना, ये बात सही है। अर्थात आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा, ठीक है ना। जिन लोगों को लगता है कि आंसर ऑप्शन ए होगा तो मैं आपको बता दूं कि भारत में अब दुनिया में पूरा पाषाण काल यानी कि पैलियोलिथिक, बिल्कुल सही बात है भाई मेरे, पैलियोलिथिक एज में, लेकिन याद रखिएगा अपर पैलियोलिथिक एज में, अपर पैलियोलिथिक का मतलब क्या होता है? उच्च पुरापाषाण काल में। तो दोस्तों उच्च पुरापाषाण काल में क्या होता है? अग्नि की, राइट, अग्नि का प्रयोग प्रारंभ होता है, ठीक है ना, अग्नि का प्रयोग प्रारंभ हो सकता था या हो चुका था, ठीक है ना। तो इसलिए ये बात बिल्कुल सही है, ये भी सही है। बी और डी, बी और डी इसमें से ध्यान रखिएगा कि पूरा पाषाण काल के ग्रेन्स नहीं पाए गए हैं, बल्कि नव पाषाण काल के ग्रेन्स पाए गए हैं, ठीक है ना। और इसमें अभी कुछ समय पहले तक यानी 2014 तक यही माना जाता था कि लौह युग दक्षिण भारत में पाषाण युग के तुरंत बाद आ गया, लेकिन 2013-14 से लेकर के 2019 पांच साल तक के एक्सकेवेशन के बाद कंफर्म हो चुका है कि दक्षिण भारत में भी काफी लंबे समय तक कांस्य युगीन ताम्रयुगीन सभ्यता वो पनप रही थी। तो इसलिए ये बात भी गलत हो जाएगी। एग्जाम में अगर यही question exact as it is आ जाता है तो आप आंसर क्या करेंगे? ऑप्शन नंबर बी करेंगे, क्योंकि ध्यान रखिएगा, क्योंकि आमतौर पर बिहार पीएससी पुराने वाले आंसर्स को कंसीडर करता है, है ना, अभी इतना ज्यादा खुद को अपडेट रखना थोड़ा सा मुश्किल है। पूरा पाषाणकालीन समाज में सभी पुरुष और महिलाएं थे। क्या थे भाई? सभी को एक समान महत्व दिया जाता था। पुरुषों की तुलना में महिलाओं की जो है, है ना, पुरुषों की स्थिति महिलाओं की तुलना में उच्च थी, पुरुषों की तुलना में महिलाओं की स्थिति उच्च थी, या फिर इसमें से कोई भी सही नहीं कहा जा सकता। तो गाइज इसका देखो, इसका सही आंसर क्या होगा मैं आपको बता दूं। इसका सही आंसर जो है, है ना, ऑप्शन नंबर डी, यानी कोई नहीं। अब बहुत लोग कहेंगे कि अरे नहीं सर ऐसा नहीं है, समान महत्व रहता था ये वो। गाइज आपको मैं बता दूं कि पूरा पाषाण काल में पैलियोलिथिक एज में कौन से मेन और कौन से वुमेन, भाई सोसाइटी जो है इस, इस नाम की कोई चीज थी नहीं, समाज नाम की कोई चीज नहीं थी। जब समाज नहीं था तो सामाजिक स्थिति की बात कहां से आ गई यार, दिमाग लगाइए थोड़ा सा। जब समाज नाम का अस्तित्व नहीं था तो सामाजिक स्थिति की बात कहां से उठ गई? ये तो जानवर जैसी है। अब आप खुद सोचो, आपसे अगर कोई पूछे, आपसे अगर कोई पूछे कि आ, हाँ सॉरी, शेरों के या गाय या बंदरों के समाज में महिलाओं की स्थिति उच्च होती है, मतलब उनकी फीमेल्स की स्थिति उच्च होती है या मेल्स की स्थिति उच्च होती है, किसकी ज्यादा इज्जत होती है, तो ये तो यार बड़ी विडंबना वाली बात हो जाएगी, है ना। तो इसी का मतलब क्या हुआ कि आंसर ऑप्शन नंबर डी होगा। निम्न में से किस युग में होमोसेपियन मानव पहली बार दिखाई देता है? पहली बार होमोसेपियंस का जो है, है ना, कह सकते हैं कि अवतरण, है ना, कब नजर आता है? ओके, एग्जैक्टली चंद्रा, क्वेश्चन जो है वो स्टोन एज के बारे में था। <coughs> ऑल राइट, बताइए बताइए फटाफट बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा भाई? कौन से युग में होमोसेपियन मानव पहली बार दिखाई देता है? मेसोलिथिक में, ऊपरी पुरापाषाण में, मध्य पुरापाषाण या फिर निचले पुरापाषाण काल में? तो गाइस इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब होगा इंटेलिजेंट मैन या होमोसेपियन सेपियन पहली बार उच्च पुरापाषाण काल या अपर पैलियोलिथिक एज के आसपास नजर आना शुरू होता है, या कहें कि डोमिनेंट होना, राइट, डोमिनेंट होना शुरू होता है, ठीक है ना। उसके पहले रहा होगा, we can not deny that, we can not deny that, लेकिन कोएग्जिस्टेंस यानी कि सहजीविता करता था ये निएंडरथलस वगैरह के साथ या है ना ऑस्ट्रेलोपिथिकस, रामापिथिकस वगैरह के साथ, ठीक है ना। आगे चलते हैं। पाषाण युग के लोगों के बारे में कौन से कथन सही हैं? उन्हें पूरी तरीके से पत्थर से बने औजारों, हथियारों पर निर्भर रहना पड़ा, केवल पहाड़ियों के ढलानों, चट्टानों के आश्रयों, नदी घाटियों में बस गए, राइट। इस निर्वाह के लिए जितना आवश्यक था उससे अधिक उत्पादन नहीं कर सके, या उपरोक्त सभी। Guys answer option number D होगा, ऑप्शन नंबर डी होगा, ठीक है ना। Right answer option number D होगा। सारी की सारी बातें सही हैं, जहां पर उनको थोड़ा सा छुपने की जगह, थोड़ा सा चट्टाने, पत्थर, है ना, नदियां, ये सब नजदीक मिलते थे, वहीं पर रह जाते थे, ठीक है ना। इसलिए आंसर ऑप्शन डी होगा, क्योंकि ए तो बिल्कुल सही है और बी भी सही है। नाउ, भारत में प्रागैतिहासिक अध्ययन के क्षेत्र को खोलने वाले प्रथम पुरापाषाण काल की खोज का श्रेय किसे जाता है? ठीक है ना। तो गाइज इसका आपको देना है सही जवाब, ठीक है। इसका आपको सही आंसर करना है कि भारत में जो पुरापाषाण काल से संबंधित है, राइट, पुरापाषाण काल से संबंधित है, उसके संबंधित उससे संबंधित खोज का श्रेय किसे जाता है, ठीक है ना। सभी लोग फटाफट आंसर करेंगे। ऑल राइट एवरीवन, और आई थिंक आप लोगों को इसका आंसर मालूम होगा, ये बड़ा मशहूर क्वेश्चन है, राइट, ओके, बड़ा ही फेमस क्वेश्चन है। इसका सही जवाब होगा रॉबर्ट ब्रूस फूट। ये फूटे लिखा हुआ है, ये फूट फूट, ऑलराइट। इनको जिम्मेदार माना जाता है कि इन्होंने भारत में सबसे पहले, है ना, सबसे पहले जो है ये he is considered as the he is considered as the icon in that field. यहां तक कि हाँ बिल्कुल एच डी संकलिया का नाम भी रहता है, बट रॉबर्ट ब्रूस फुट जो है वो आ, कह सकते हैं पायनियर समझे जाते हैं इसके, ठीक है ना, पायनियर समझे जाते हैं, ठीक है ना। ना नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं भाई। और अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित संस्कृतियों में से कौन सबसे पहले अपनी मिट्टी के बर्तनों को रंगते थे? राइट, मिट्टी के बर्तनों को रंगने की प्रथा सबसे पहले कौन सी संस्कृति में देखी गई है? क्या हो गया भाई, एकदम से अटक गया ये तो बिल्कुल। ऑल राइट, बफरिंग शुरू हो गई है फिर से। भाई ये तो काफी ज्यादा कष्ट का साबित होने लगा है ये। ओके ओके, तो भाई इसका सही जवाब क्या होगा? देखिए यहाँ पर जब क्वेश्चन पूछा गया कि निम्नलिखित संस्कृतियों में से कौन सबसे पहले अपनी मिट्टी के बर्तनों को रंगते थे, तो रंगने की शुरुआत जो है ध्यान रखिएगा यहाँ पर पेंटिंग की बात की गई है, है ना। इन हिंदी और इंग्लिश में थोड़ा सा अंतर है, ओके, हिंदी और इंग्लिश में थोड़ा सा अंतर है। यहाँ पर पेंटिंग का मतलब है यहाँ पर चित्रकारी, रंगते थे नहीं बल्कि चित्रकारी करते थे। तो चित्रकारी जो है दोस्तों याद रखिएगा नियोलिथिक है ना, नियोलिथिक एज से ही प्रारंभ हो जाती है, ठीक है ना। जो मिट्टी के बर्तनों पर चित्रकारी है, राइट, बर्तनों पर चित्रकारी जो है ये नियोलिथिक एज से ही प्रारंभ हो जाती है। ऑलराइट, क्लियर है सभी लोगों को? तो अच्छा, उम्मती जी का कहना है कि मैं क्वेश्चन बोल क्यों नहीं रहा हूँ, चुप क्यों हूँ? भाई मेरे क्वेश्चन में एक एक प्रश्न बोल रहा हूँ, अगर आपको आवाज नहीं आ रही है तो प्लीज आप एक बार री-, रिफ्रेश कर लीजिए या आप एक बार वॉइस फिक्स कर लीजिए, आवाज बिल्कुल क्लियर आ जाएगी, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है ना। तो इसका सही जवाब क्या होगा? Neolithic age is the right answer, क्योंकि एक जगह पड़ती है लंघनाज, लंघनाज, तो इस जगह से, लंघनाज से हमें जो है सबसे शुरुआत के, अ, चित्रकारी वाले बर्तन देखने को मिलते हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। प्रारंभिक वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था किस पर आधारित थी? शिक्षा पर, जन्म पर, व्यवसाय पर, रंग पर। दोस्तों क्या होगा इसका सही जवाब? नमस्कार प्रभु, प्रारंभिक वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था किस पर आधारित थी? तो दोस्तों इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब होगा ऑन द बिजनेस या व्यवसाय पर। किस पर? व्यवसाय, ठीक है ना। आप ये चीज ध्यान रखिएगा, ये नहीं होगा, ये है ना नहीं होगा, ये भी नहीं और ये भी नहीं। व्यवसाय और the business is the right answer. देखिए जिनको लगता है कि वर्ण, तो दोस्तों प्रारंभिक वैदिक काल में उसके भी पहले, उसके भी पहले रंग पर आधारित जो व्यवस्था थी उसमें सिर्फ अवर्ण, राइट, और सवर्ण या आर्य और अनार्य ये शब्द जो है ये कई लोग गलत तरीके से इसका प्रयोग करते हैं। दरअसल में ये शब्द हमें वैदिक काल में देखने को नहीं मिलते हैं, हमें देखने को मिलते हैं आर्य और अनार्य, ठीक है ना, आर्य और अनार्य, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अनार्यों में आप जानते होंगे दास और दस्यु, दास और दस्यु, ठीक है ना। दस्यु जो है ये आर्यों के द्वारा ऐसे व्यक्तियों को कहा जाता था, ठीक है ना, ऐसे व्यक्तियों को कहा जाता था जो, है ना, जो कि कम ऊंचाई के, है ना, कम लंबाई के व्यक्ति थे, जिनकी, है ना, जिनके जो है वो डार्क कॉम्प्लेक्शन हुआ करता था, ठीक है। तो इस प्रकार के व्यक्तियों को दस्यु कहा जाता था। और दास ऐसे लोग थे जो कि शुरुआत में आर्य ट्राइब्स, है ना, आर्य ट्राइब्स रहे होंगे, पर बाद में आकर के लोकल, है ना, लोकली रिलेट हो गए, मैरिज वगैरह करके यहीं पर सेटल हो गए, तो इनको दास कहा गया है, राइट, इनको दास कहा गया है, ठीक है। चंद्रा जी, चांडाल वगैरह जैसे शब्द जो हैं ये वैदिक काल के शब्द नहीं है, ठीक है ना। ये अगर हैं तो अगर वेदों में मिलते भी हैं तो ये इंटरपोलेशन के जैसे हैं, यानी कि बाद में जो इंसर्ट किए गए शब्द होते हैं, क्योंकि चांडाल शब्द का जो प्रचलन है ये मुख्यतः उत्तर वैदिक काल के अंतिम समय पर, है ना, प्रारंभ होता है। निम्नलिखित तीर्थंकरों में से कौन श्वेतांबर परंपरा के अनुसार एक महिला थी, है ना। श्वेतांबर परंपरा जैनियों की, वो किसे एक महिला मानते हैं, कौन से तीर्थंकर को? सुमतिनाथ, शांतिनाथ, मल्लीनाथ, अरिष्टनेमी। बताइए सर, फटाफट आंसर करिए जरा इस प्रश्न का। श्वेतांबर परंपरा के अनुसार एक महिला माने जाते हैं, आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी होगा, मल्लीनाथ। क्या होगा? मल्लीनाथ, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। अच्छा, the earliest evidence of the settled agriculture from सब कॉन, क्या लिख दिया ये, कॉन्टिनेंट कम्स फ्रॉम उपमहाद्वीप में, है ना, बसे हुए कृषि का पहला प्रमाण कहां से मिलता है? ये देखो जरा, ऑप्शंस के हिसाब से उत्तर देना है आप सभी को, आप लोग स्मार्ट हैं। अगर ऑप्शंस में आपको कहीं से भी लहुरा देवा, है ना, लहुरा देवा नाम की जगह मिलती है तो दोस्तों आपको फिर यही आंसर मानना है, पर अगर वो ऑप्शन में नहीं है तो आपको मेहरगढ़ आंसर करना है। बात समझ में आई सभी को? ठीक है ना, right, is it clear to everybody? I hope so. Now निम्नलिखित में से कौन सी घाटी विभिन्न कालखंडों के पुरापाषाणकालीन चित्रों के निरंतर, है ना, निरंतर, निरंतरता, निरंतरता के लिए जानी जाती है?
बुहार बुलंग घाटी, भीमबेटका, सोहन घाटी या भादर घाटी, ठीक है ना। तो आपको बताना है कि कौन सी घाटी ऐसी है जो कि अलग-अलग प्रकार के पाषाणकालीन स्थलों के, है ना, अलग-अलग प्रकार के पाषाणकालीन स्थलों के चित्रकारियों से पहचानी जाती है, ठीक है ना। बताना है आप सभी लोगों को इसका सही जवाब क्या होगा। ओके, आंसर करिए, फटाफट से आंसर करिए, बताइए सभी लोग फटाफट से। तो गाइस ध्यान रखिएगा, इसका आंसर बहुत सिंपल सा है, बहुत इजी सा है, सभी लोग जानते हैं इसका नाम क्या होगा। ऑप्शन नंबर बी भाई मेरे भीमबेटका। अब लोग कहेंगे यार भीमबेटका कौन सी घाटी है, तो भाई भीमबेटका ध्यान रखिएगा, है ना, भीमबेटका ध्यान रखिएगा, ये नर्मदा बेसिन का, है ना, नर्मदा बेसिन का स्थल माना जाता है और इसलिए आंसर ऑप्शन नंबर बी होगा। हालाँकि, हालाँकि ध्यान रखिएगा कि पूरा पाषाणकालीन चित्र जो है, है ना, ये आपके सोहन वैली से भी और आपके भादर वैली से भी मिले हुए हैं, पर कंटिन्यूएशन में सिर्फ भीमबेटका में। सिंधु घाटी सभ्यता किसका उदाहरण है? पूर्व इतिहास या प्राग-, प्रागैतिहासिक काल का उदाहरण है, ठीक है ना, ओके, प्रागैतिहासिक काल का उदाहरण है, या प्रोटो हिस्टोरिकल उदाहरण है, या कंटिन्यूअस स्टोरी है, या इतिहास है, ठीक है ना, या इतिहास है। तो बताना है आपको कि आपका सही जवाब जो है ये क्या होगा, ये क्या होगा। ऑलराइट, फटाफट आंसर करिए भाई सभी लोग, इसका राइट आंसर करिए फटाफट से। दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता अगर इसकी लिपि को पढ़ लिया जाता, इसमें जो लिखा हुआ है अगर उसको पढ़ लिया जाता तो फिर इसे हम कहते कि ये एक हिस्टोरिकल टाइम पीरियड, पर अगर इसको पढ़ा नहीं गया तो क्या हुआ, ये प्रोटो हिस्टोरी यानी कि आद्य ऐतिहासिक काल, ओके, आद्य ऐतिहासिक, आद्य ऐतिहासिक काल, ठीक है, आद्य ऐतिहासिक काल हो गया ये। ऑलराइट एवरीवन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रारंभिक पुरुषों द्वारा या प्रारंभिक मानवों, है ना, मनुष्यों द्वारा उगाए जाने वाले पहले अनाज कौन से थे भाई? गेहूँ और चावल, गेहूँ और जौ, जौ और मक्का, जौ और चावल। क्या होगा इसका सही जवाब? Good evening Ayesha ji, very good evening. बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? अर्ली मैन, है ना, अर्ली मैन या अर्ली ह्यूमन बींग्स क्या ग्रो करते थे? गेहूँ चावल, गेहूँ जौ, जौ मक्का, जौ चावल। Right answer will be option number B, गेहूँ और जौ। हालाँकि फिर से एक बार ध्यान रखिएगा, ध्यान रखिएगा, अगर जौ और चावल की बात करेंगे, राइट ना, ऑप्शन नंबर डी, तो अद्यतन, अद्यतन प्रमाण के अंतर्गत, अद्यतन प्रमाण के अंतर्गत जब हम लहुरा देवा को, लहुरा देवा इस स्थान को कंसीडर करते हैं जहां पर 11,000 वर्ष पूर्व, है ना, धान की खेती, धान की खेती के साक्ष्य मिले हैं, राइट, साक्ष्य मिले हैं, तो ध्यान रखिएगा कि जौ और चावल ये सबसे पुराने हो जाएंगे। तो D is the right answer, D is the right answer, ठीक है ना, D is the right answer. ये चीज हमेशा ध्यान रखिएगा कि अद्यतन प्रमाण के अंतर्गत लहुरा देवा पर पुराना आंसर किसे माना जाता है, गेहूं और जौ को। क्यों? क्योंकि मेहरगढ़ सबसे पहले मेहरगढ़ का है ना हमें वो मिलता है सबूत, इसलिए गेहूं और जौ आंसर होता। पर अगर सवाल पूछा जाए कि हड़प्पा की <clears throat> राइट किसी बुक में बार्ले एंड राइस दिया गया है, आयशा जी बिल्कुल सही दिया गया है, जिस बुक में बार्ले एंड राइस दिया गया है मतलब कि उस बुक में लेटेस्ट अपडेट के हिसाब से दिया गया है, और एनसीईआरटी क्लास सिक्स में गेहूं और जौ दिया गया है, मतलब कि वो अभी अपडेटेड नहीं है, वो अपडेटेड नहीं है, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। हड़प्पा की दो सबसे महत्वपूर्ण फसलें कौन सी थी? <clears throat> तो गाइस हड़प्पा की दो सबसे महत्वपूर्ण फसलें जो थी, राइट ना, वो कौन सी थी? राइट, वो कौन सी थी? वो थी गेहूं और जौ, ठीक है ना, वो थी गेहूं और जौ। ऑलराइट, तो ये चीज आप लोगों को ध्यान रखना है। Got it now. So next question number 21, right, question number 21, निम्नलिखित में से कौन हड़प्पा के लोगों की समुद्री गतिविधियों से संबंधित स्थलों में से एक नहीं है? राइट, एक नहीं है। ओके, ऑलराइट, बताइए। तो राइट, इसका राइट आंसर कौन सा होगा भाई? बालाकोट, लोथल, सोक्ताकोब, है ना, सोक्ताकोब या पाटलिपुत्र। तो गाइज ऑप्शन नंबर डी जो है Pataliputra is the right answer. Okay right, Pataliputra is the right answer. Okay now next question क्या होगा भाई? मोहनजोदाड़ो के, है ना, मोहनजोदाड़ो के गढ़ में, मोहनजोदाड़ो के गढ़ में विशाल स्नानागार का संभावित उद्देश्य निम्नलिखित में से कौन सा नहीं था? कौन सा नहीं था? सामुदायिक स्नान, तैराकी अभ्यास, पानी के खेल, कॉर्पोरेट सामाजिक जीवन सहित महत्वपूर्ण महत्व के कुछ अनुष्ठान, या सूखे और आपातकाल के दौरान उपयोग किए जाने वाले पानी का भंडारण। कौन सा नहीं हो सकता था? कौन सा नहीं हो सकता था? ठीक है, बताइए इसमें से क्या हो सकता था कि जो आंसर ना, मतलब उस वक्त का प्रयोग नहीं हो सकता था।
ऑलराइट ना तो गाइस इस प्रश्न का देखिए यहां पर ध्यान रखिएगा, तैराकी अभ्यास और पानी के खेल ये सबसे कम, सबसे कम जरूरी ऑप्शन नजर आता है, क्योंकि याद रखिएगा कि वहां पर पानी के खेल प्रचलित थे ऐसा कोई साक्ष्य देखने को नहीं मिलता है। वहां पर आमतौर पर बैलों की, है ना, बैलों की दौड़ या बैलों की लड़ाई या फिर इवन, है ना, इवन आपके वो पासे वाले खेल, शतरंज जैसे खेल, इस प्रकार के गेम्स ज्यादा देखने को मिलते थे। हालांकि स्टेडियम वगैरह का भी साक्ष्य मिला हुआ है मोहनजोदाड़ो, धौलावीरा जगहों से, लेकिन उसमें पानी के खेल के कतई भी अवशेष नहीं देखने को मिलते हैं, ठीक है ना। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, लगभग सभी हड़प्पा नगरों में बड़े अन्न भंडार थे क्योंकि करों का भुगतान वस्तु के रूप में किया जाता था, इसलिए अन्न भंडार एक प्रकार के सार्वजनिक खजाने के रूप में काम करते थे। ग्रामीण इलाकों की जो सरप्लस प्रोडक्शन थी वो शहरों में इकट्ठा की जाती थी और फूड ग्रेन्स का स्टोरेज जो है वो ट्रेड के पर्पज से भी किया जाता था। या सारी की सारी बातें सही हैं? सारी की सारी बातें सही हैं। बताइए इसका क्या जवाब होगा। ऑलराइट, तो गाइस इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर क्या होगा? Option number, option number D होगा। ओके, ऑप्शन नंबर डी होगा, यानी कि all of the above. Okay, all of the above, so that means इसका जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी। भाई सारी की सारी बातें सही हैं, सारे बड़े-बड़े शहरों में अनाज जो है वो स्टोर किया जाता था और वो अनाज आता कहां से था? तो गांव के इलाकों से आता था। ऑलराइट, और इसके अलावा अगर बात करें तो उनका पर्पस क्या था? ट्रेडिंग का पर्पस था, एडिशनल क्रॉप्स को स्टोर करने का पर्पस था, ठीक है। विभिन्न स्थलों पर पाए गए हड़प्पा वासियों के बिखरे हुए कंकालों के अवशेषों से सबसे उपयुक्त निष्कर्ष क्या निकाला जा सकता है? क्या वहां पर कोई मिलिट्री हमला या सैन्य हमला हुआ था? क्या कोई मानव बलि या कोई मास एग्जीक्यूशन हुआ था? क्या वहां पर कोई casual burial of the human bodies यानी कि आकस्मिक अंत्येष्टि वगैरह की गई थी, या मलेरिया या कोई अन्य रोगजनक स्थिति हुआ करती थी? तो गाइस इसमें आप सही से आंसर, राइट, इसमें आपको बताना है कि सही आंसर क्या होगा। ओके, बताइए। विभिन्न स्थलों पर पाए गए हड़प्पा वासियों के बिखरे हुए कंकाल के अवशेषों से सबसे उपयुक्त निष्कर्ष क्या निकाला जा सकता है? ठीक है, तो गाइस <clears throat> इसका सही जवाब क्या होगा कि कुछ तो ऐसा हुआ था जिसके चलते अचानक, है ना, जिसके चलते अचानक जो है ओके डेथ हो गई थी। हालाँकि इस प्रकार के प्रश्नों में, अगर इस प्रकार के प्रश्न में ऑप्शन नंबर ई आता है, यानी कि उपरोक्त में से कोई नहीं, उपरोक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक, तो दोस्तों याद रखिएगा कि आज के समय में हड़प्पा के पाए गए कंकालों के अवशेषों से कोई भी आंसर कंक्लूजिंग, कंक्लूसिव नहीं बनता है, क्योंकि लेटेस्ट डिस्कवरीज की वजह से ऑप्शन नंबर ई जो है वो सबसे सही आंसर माना जाएगा। ये सब जितनी भी मान्यताएँ हैं ये वही एनसीईआरटी वाली मान्यताएँ हैं जो कि पुरानी हो चुकी हैं, यानी कि 2006-5 में, है ना, आखिरी बार रिवाइज हुई थी पांच, 2005 में, 15 साल से ऊपर हो गए हैं रिवीजन हुए। तो आप समझ लीजिए कि 15 साल में तो वही है ना, इतिहास में कुछ नई नई डिस्कवरीज हो चुकी हैं, नई सारी चीजें आ चुकी हैं, तो we have to be very much careful about it, है ना। हड़प्पा देवताओं में से एक जो बाद के हिंदू धर्म में प्रतिनिधित्व नहीं करता है, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। हड़प्पा देवताओं में से कौन सा है जो कि हिंदू धर्म में हमें दिखाई नहीं देता है? पशुपति शिव, राइट। सप्त मातृका, ओके, सप्त मातृका, सप्त मातृका। एक्चुअली हड़प्पा की सील्स में ऐसे सात अलग-अलग जो है, है ना, सात अलग-अलग फिगरीन्स मिली हुई हैं एक ही सील के ऊपर, तो उसी को सप्त मातृका कहा गया है या सप्त देवी कहा गया है, ठीक है ना। अपराजिता जी अभी तो फिलहाल बफरिंग मुझे देखने को नहीं मिल रहा है, बट अगर होगा तो मे बी कोई इश्यू है ना, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। और यूनिकॉर्न, तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी होगा यूनिकॉर्न, क्योंकि हम आज भी कंपाउंड ऑर्गेनिजम्स की पूजा करते हैं, नरसिंह की पूजा करते हैं, दैट मींस यौगिक जीव की पूजा करते हैं। हम आज भी मातृकाओं की पूजा करते हैं, शिव की पूजा करते हैं या ऐसे भगवान की जो पशुपति कहे जाते हैं, बट हम यूनिकॉर्न की पूजा नहीं करते हैं फिलहाल, ठीक है ना। Alright, now next question, Sindhu घाटी सभ्यता के निम्नलिखित स्थलों में से कौन आ, से स्थल में एक प्राचीन गोदी या एंशिएंट डॉकयार्ड पाया जाता है? तो डॉकयार्ड वाला क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुआ है, लेकिन हर बार ये फिर भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है। आंसर ऑप्शन नंबर बी होगा लोथल, ठीक है ना, हड़प्पा के Lothal. Okay, then Balakot, Balakot, alright, Sutkagen Dor, okay, Sutkagen Dor, all right, Dholavira, okay, then इसके अलावा आपके और भी है ना, और भी जैसे कि चन्हुदारो, ठीक है ना, या ऐसे कई सारे लोकेशंस थे जो कि बड़े ही महत्वपूर्ण थे ट्रेड के यानी व्यापार के लिए, पर उनमें से लोथल, बालाकोट, सुतका गैंदोर वगैरह ऐसी लोकेशंस थे जो कि जो कि ओशनिक ट्रेड के लिए भी उतने ही ज्यादा महत्वपूर्ण थे, ठीक है ना। सिंधु घाटी सभ्यता में मुहर का प्राथमिक उद्देश्य क्या था भाई? To signify the royally royalty, है ना, यानी कि राजशाही को इंगित करने के लिए, है ना, राजशाही को इंगित करने के लिए, व्यापार में विनिमय के माध्यम के रूप में, संपत्ति के स्वामित्व को इंगित करने के लिए, सामाजिक स्थिति को इंगित करने के लिए, ठीक है ना। तो गाइस सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण उसका प्रयोग अगर कोई नजर आता है तो वो आता है व्यापार में, है ना, व्यापार में एक्सचेंज के रूप में, व्यापार में एक्सचेंज के रूप में। अदरवाइज आप खुद सोचिए भला कि मोहनजोदाड़ो की जो मुद्राएँ हैं, जो सील्स हैं, वो हमें मेसोपोटामिया में देखने को क्यों मिलती, या हमें आपके मोहनजोदाड़ो में जो है ना मुद्राएँ हैं वहाँ पर हमें मेसोपोटामिया की, ईरान की मुद्राएँ भला क्यों देखने को मिलती है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन बी होगा। ऑलराइट, जम्मू कश्मीर में सिंधु सभ्यता का सबसे उत्तरी स्थल, राइट, मांडा, ये कौन सी नदी के तट पर लोकेटेड है? बताइए फटाफट से आंसर क्या होगा, राइट, बताइए कौन सी नदी के तट पर लोकेटेड है? <coughs> सॉरी, तो गाइस इसका सही जवाब क्या होगा भाई, फटाफट से आंसर करिएगा। इसका सही जवाब होगा option number C, Chenab. Chenab, okay, क्या होगा आंसर? ऑप्शन नंबर सी होगा चेनाब। सिंधु सिंधु सभ्यता में नगर नियोजन के बारे में गलत कथन का चयन करिए भाई। ग्रिड प्रणाली की तर्ज पर व्यवस्थित नगर नियोजन था, पश्चिमी स्थल पर मजबूत गढ़, पूर्वी तरफ निचला शहर था, घरों की खिड़कियाँ मुख्य सड़कों पर खुलती थी, उल्लेखनीय और अच्छी तरह से विकसित भूमिगत जल निकासी व्यवस्था थी, ठीक है ना। बताइएगा क्या होगा इसमें से गलत स्टेटमेंट, रॉन्ग स्टेटमेंट कौन सा होगा? Which one will be the wrong statement?
तो गाइस ध्यान रखिएगा, इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी सर, राइट। घरों की खिड़कियाँ मुख्य सड़कों पर नहीं बल्कि अंदर की गलियों वाली सड़कों पर खुलती थी, राइट, मुख्य सड़कों के पीछे। ऑलराइट, तो राइट आंसर ऑप्शन सी होगा। सिंधु सभ्यता के किस स्थल से मिश्रित फसल के साक्ष्य मिलते हैं? Mixed cropping is seen from which site of the Indus civilization? बताइए सर, मिक्स्ड क्रॉपिंग जो है वो कहाँ देखने को मिलती है? मिक्स्ड क्रॉपिंग है ना, मिक्स्ड क्रॉपिंग के साक्ष्य कहाँ से देखने को मिलते हैं वही बताइए फटाफट से। ऑलराइट एवरीवन, तो गाइस इसका ना, इसका सही आंसर क्या होगा फटाफट बताइए। मिक्स्ड क्रॉपिंग के साक्ष्य कहाँ से देखने को मिलते हैं? ऑलराइट, तो गाइस इसका सही जवाब क्या होगा हम लोग देखते हैं दोस्तों। इसका सही जवाब होगा, राइट, इसका सही जवाब होगा option number D Kalibangan, right, option number D Kalibangan. तो ध्यान रखिएगा इसमें बहुत कंफ्यूजन है बच्चों को, लेकिन चन्हुदारो नहीं होगा ना ही ए होगा। यार मिक्स्ड क्रॉपिंग है ना, मिक्स्ड क्रॉपिंग के साक्ष्य जहाँ पर सबसे बेहतरीन खेती होगी वहीं से देखने को मिलेगा ना। लोथल अपनी खेती के लिए मशहूर नहीं था, चन्हुदारो खेती के लिए मशहूर नहीं था, धौलावीरा भी खेती के लिए उतना मशहूर नहीं था जितना कि कालीबंगा। याद रखिएगा धौलावीरा तो जल संरक्षण के लिए जाना जाता है, क्योंकि जल संरक्षण के लिए ध्यान रखिएगा वहाँ पर, वहाँ पर हमें स्टेप्ड वेल्स मिले हुए हैं। स्टेप्ड वेल्स यानी कि जो सीढ़ीदार कुएँ होते हैं, बावली जिनको कहा जाता है। लोथल डॉकयार्ड ट्रेड के लिए चन्हुदारो मनके की फैक्ट्री मिली हुई है यहाँ पर, है ना, मनकों की एक फैक्ट्री मिली हुई है, है ना। तो ये तीनों के तीनों इंडस्ट्रियल टाइप के थे, इंडस्ट्रियल टाइप के थे। कालीबंगा खेतिहर था, इसलिए ऑप्शन डी। किस हड़प्पा स्थल से गोलाकार बटन के आकार की मुहर प्राप्त की गई है जिसे फारस की खाड़ी की सील कहा जाता है? बताइए sir. Circular button shaped seal called as a Persian Gulf seal, वो कौन से शहर से प्राप्त की गई है? गल्फ सील कहाँ से प्राप्त की गई है बताइए, बताइए सर। गल्फ सील या पर्शियन बटन, बटन के आकार की जो आ, सील है वो कहाँ से प्राप्त की गई है? फटाफट से आंसर करिए सभी लोग।
बताइए। ओके, तो गाइस इसका सही जवाब क्या होगा भाई? ध्यान रखिएगा इस प्रश्न का, देखो ये प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है, काफी ज्यादा एग्जाम में पूछे जाने की उम्मीद भी रहती है इसकी, ठीक है ना। इसका सही जवाब होगा option number, option number A Lothal. Button के जैसी सील है ना, बटन के जैसी सील जो है, ठीक है ना, लोथल से, राइट, लोथल से एक बटन के जैसी और मोहनजोदाड़ो से, राइट, से एक बेलनाकार, ठीक है ना, तो बेलनाकार सील और बटन के जैसी सील जो है वो प्राप्त हुई है। ध्यान रखिएगा दोनों को ही ये माना जाता है कि विदेशों की कोई सील्स रही होंगी। तो राइट आंसर, राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए होगा। सब गलत हो रहा है, बिल्कुल परेशान मत होइए, ये गलत अगर हो रहा है तो एग्जाम में सही होगा, इसकी चिंता आप बिल्कुल छोड़ दीजिए, ठीक है ना। अब बताइए जरा, बेलनाकार मुहरें, बेलनाकार मुहरें जो हैं वो कहां से प्राप्त हुई हैं? बेलनाकार मुहरें कहां से प्राप्त हुई हैं? आंसर करिए फटाफट से। लोथल और कालीबंगा, लोथल और रंगपुर, रोपड़ और रोजदिक, राइट आंसर बताइए फटाफट से। बेलनाकार मुहरें कहां से प्राप्त हुई हैं? राइट, बेलनाकार मुहरें, ठीक है ना, आंसर। गाइस अभी एक जगह तो मैंने आपको बता दी, एक जगह तो मैंने आपको पिछले प्रश्न के एक्सप्लेनेशन में बता दिया गलती से। दरअसल में मोहनजोदाड़ो आपको मैंने ऑलरेडी बता दिया है और मोहनजोदाड़ो के अलावा यहां पर कोई और आपको दिख नहीं रहा है जिसमें मोहनजोदाड़ो लिखा हुआ रहे, तो राइट आंसर ऑप्शन सी ही होगा, ठीक है ना। मोहनजोदाड़ो में निम्नलिखित में से किस प्रकार का दफन नहीं देखा जाता है भाई? Complete burial, fractional burial, post cremation burial, या जिसको कहा जाता है अर्न बरियल भी, है ना, अर्न बरियल भी कहा जाता है, और डबल बरियल, ठीक है ना। तो इसमें से कौन से प्रकार का बरियल सिस्टम मोहनजोदाड़ो में देखने को नहीं मिलता है, ठीक है ना। आंसर होगा option number, option number D, double burial. क्या होगा? Double burial. याद रखिएगा सिर्फ और सिर्फ, अच्छा किताबों में आपको देखने को मिलेगा लोथल, किताबों में आपको देखने को मिलेगा कि लोथल से एक, है ना, दोहरी, है ना, दोहरी शवादान, है ना, शवाधान की प्रणाली देखने को मिली है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि 2017 में, 2017-18 के एक्सकेवेशन में राखी गढ़ी से हमें एक डबल बरियल प्राप्त हुआ है, जिसमें तो अगर हम कभी एग्जाम में पूछा जाता है दोस्तों तो सिंधु घाटी सभ्यता में दोहरा, दोहरा शवाधान जो है, यानी कि दोहरा बरियल जो है वो लोथल से और राखी गढ़ी से हमें देखने को मिलता है। ध्यान रखिएगा, लोथल और राखी गढ़ी दो जगहों से, ठीक है ना। ऑलराइट, रोजड़ी कहां पे है? पाकिस्तान के साइड में है। ओके, ध्यान रखिए। और रियल तो कर्नाटक में मिलता है, मनीष कुमार जी, राइट। कर्नाटक में पिकलीहाल करके जो जगह है वहां पर तो मिलता ही है, बाकी अर्न बरियल जो है वो हमें इंडस वैली सिविलाइजेशन में भी देखने को मिलता है, ठीक है ना। Next question, right, next question, Sindhu घाटी सभ्यता के लिए कौन सी धातु अज्ञात थी? अननोन, सोना चांदी तांबा लोहा। सोना चांदी तांबा लोहा। आप सोचो गूगल, गूगल इतना महा, जो है महान हो चुका है कि गूगल को कॉपर की हिंदी नहीं पता, बेचारा कॉपर लिख रहा है, तांबा है ना। तो आंसर क्या होगा इसका? ऑप्शन डी होगा, लोहा। सिंधु घाटी सभ्यता के लिए अगर लोहा के बारे में अगर वो लोग जान जाते, आप यकीन मानिए कि लोहा अगर उनको पता चल जाता तो शायद इतने एडवांस हो चुके रहते कि नोबडी कैन इमेजिन। दाढ़ी वाले बाबा की मूर्ति कहां से मिली हुई है, है ना? The bearded man, right, bearded man, from where we have obtained the statue of bearded man? Harappa, Mohenjodaro, Chanhudaro, Dholavira. Tell me the right answer everyone. कहां से मिली है दाढ़ी वाले व्यक्ति की मूर्ति? तो दोस्तों इसका सही जवाब सबको पता है यार, ऑप्शन नंबर बी होगा, मोहनजोदारो से हमें बियर्डेड मैन की मूर्ति मिली है, राइट। बियर्डेड मैन जो कि एक रोब पहने हुए है, क्या पहने हुए? रोब, ठीक है ना। रोब यानी कि वही जो जैसे बाथरोब टाइप का ना, शॉल टाइप का लपेटा हुआ है उसने, हाँ, उस तरीके का फ्लोरल प्रिंट वाली शॉल है उसकी भाई की, फ्लोरल प्रिंट वाली शॉल। सिंधु घाटी सभ्यता में लिपि, उसको क्या कहा जाता है लिपि को? Kharosthi, Brahmi, Boustrophedon, none of these. तो आंसर क्या होगा इसका? ऑप्शन नंबर सी होगा। ऐसे प्रश्नों में आपको समय बिल्कुल जाया नहीं करना है, एकदम बिल्कुल लिखित आंसर है, बिल्कुल यही आंसर है, कोई इसमें डिस्कशन, कोई इसमें डाउट की गुंजाइश ही नहीं है। आंसर ऑप्शन सी होगा, बॉस्ट्रोफेडॉन। जिनको नहीं पता है तो बॉस्ट्रोफेडॉन क्या होता है कि उसको, है ना, उसको ऐसे लिखा जाता है जैसे, है ना, मैं, है ना, यहां लिख रहा हूं, है, आया समझ में? ठीक है, गाइस ऐसे लिखा जाता है उसको, ठीक है, this and this and this, okay, left to right to left to right ऐसा। निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु घाटी सभ्यता स्थल एक गोदी का प्रमाण देता है? भाई क्वेश्चन रिपीट हो गया है, चलो इसी में रिपीट हो गया, कोई बात नहीं। ऑप्शन सी लोथल होगा, छोड़ दीजिए इसको। सॉरी, एक मुहर जिसमें देवी मां को दर्शाया गया है, जिसमें, हाँ, जिसमें उनके गर्भ से पौधे उग रहे हैं, है ना, जिसमें उनके गर्भ से पौधे उग रहे हैं, ये मुहर कहां पाया गया है? कहां पाया गया है भाई? हड़प्पा में, मोहनजोदाड़ो में, कालीबंगन में या फिर धौलावीरा में? बताइए सब फटाफट से कि देवी जो है एकमात्र देवी दिखाई गई हैं जिनके, जिनके गर्भ से पौधा उग रहा है, जिनके गर्भ से पौधा उग रहा है, तो ये कहां पर दर्शाया गया है? ये कहां पर दर्शाया गया है? बताइएगा सब लोग फटाफट से आंसर, फटाफट आंसर करिए। ऑलराइट गाइस, तो इसका सही जवाब क्या होगा भाई? इसका सही जवाब होगा, राइट, इसका सही जवाब होगा option number, right, option number A, okay, option number A, Harappa, okay okay, option number A होगा इसका सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता की खोज किसके द्वारा की गई थी? यार अब ये क्वेश्चन अगर आ गया सीडीपीओ में और अगर किसी ने इसको गलत कर दिया तो यार फिर तो बड़ी ही दुख वाली बात मानी जाएगी, क्योंकि सबको पता है आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा, दयाराम साहनी 1921, ठीक है ना, उन्होंने डिस्कवर किया था। हड़प्पा के लोगों में दफन एक सामान्य दफन प्रणाली थी जो कि साबित होती है। सामान्य रूप से उत्तर की ओर रखे मृतकों के सिर तथा जो है जिनके साथ इनको पृथ्वी में, है ना, मिट्टी में दफनाना, मृतकों के साथ आमतौर पर इस्तेमाल की जाने वाली वस्तुओं को दफनाना, ए और बी दोनों कॉमनली देखने को मिले हैं, और बैठी मुद्रा में शव को दफनाना। गाइज बैठी हुई मुद्रा में शव को दफनाना ये सामान्य तौर पर तो नहीं पाया गया है, पर ऑप्शन सी इसका सही जवाब होगा, क्योंकि सामान्य रूप से नॉर्थ के साइड में, नॉर्थ के साइड में जो है वो सर और साउथ की साइड में पैर रख करके मृतकों को दफनाया जाता था। और आज भी इंडिया में जो डेड बॉडीज को हैंडल किया जाता है वो ऐसे ही किया जाता है, इसी प्रकार से किया जाता है, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। ओके एवरीवन, सो फोर्टी सेकेंड है, आर्यों के मुख्य विरोधी गैर आर्य मूल के स्वदेशी लोग थे, जिन्हें पणी, जिन्हें पणी और दास या दस्यु के नाम से जाना जाता था। वह कारक जिसने आर्यों को स्वदेशी जनजातियों के खिलाफ संघर्ष में विजयी होने में सक्षम बनाया वह था। गाइज ये क्वेश्चन एक बार फिर से मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये क्वेश्चन एक, एक मान्यता पर आधारित है, एक मान्यता पर आधारित है, ठीक है। ये प्रश्न जो है आज की तारीख में, आज की तारीख में इस पर काफी ज्यादा विवाद है, ये बहुत ही विवादित प्रश्न है। तो ऐसा कोई प्रश्न आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा इस बात पर तो मुझे थोड़ी कम, अ, गुंजाइश है, पर अगर बाई चांस देखने को मिल गया, अगर देखने को मिल गया तो आपके लिए सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब होगा option number right, option number C, right, superior military equipments, क्योंकि आर्य जो हैं इनके पास बेटर है ना, better tools and better transportation, ठीक है ना, better tools and better transportation देखने को मिलता था। इनके पास अच्छे क्वालिटी के कांसे के औजार होते थे, इनके पास, अ, बेहतरीन तेज दौड़ने वाले घोड़े होते थे, जिसके चलते ये माना गया कि अगर कोई संघर्ष हुआ होगा, हालाँकि संघर्ष हुआ है नहीं हुआ है इस बारे में बड़ा विवाद है, है ना, ऑलराइट, बड़ा विवाद है, लेकिन फिर भी आपको आंसर ऑप्शन सी मानना चाहिए, ठीक है ना। ऑप्शंस अच्छे से नहीं दिख रहे हैं वैष्णवी जी, ऑप्शंस तो यार मेरे हिसाब से बड़े भारी भारी लिखे गए हैं फॉन्ट साइज में, तो दिखने तो चाहिए आपको अच्छे से। मैं मोबाइल में खुद भी क्रॉस चेक कर लेता हूँ बीच बीच में, तो I am able to see that, you know. निम्नलिखित में से कौन सात नदियों की भूमि का सही वर्णन करता है जहाँ पर प्रारंभिक आर्य बस्तियाँ स्थित थी? शुरुआती आर्य सेटलमेंट्स, है ना, सप्त सैंधव की जमीन पर थे। सप्त सैंधव का इलाका, सप्त सैंधव का इलाका किस इलाके को कहा जा सकता है? सिंधु घाटी क्षेत्र, पंजाब दिल्ली का क्षेत्र, पूर्वी अफगानिस्तान से गंगा की ऊपरी घाटी तक का क्षेत्र, या सिंधु और इसकी प्रमुख सहायक नदियों की भूमि? ठीक है ना, बताइए क्या होगा इसका सही जवाब? दोस्तों इसका सही जवाब तो मेरे हिसाब से आपको ढूँढने की जरूरत भी नहीं है, आपके सामने लिख रहा है। और सिंधु और प्रमुख सहायक नदियाँ, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर डी।
आप सभी जानते हैं कि सप्त सैंधव यानी कि सिंधु और उसकी आज की तारीख में पाँच सहायक नदियाँ हैं। उस समय में सरस्वती भी हुआ करती थी, जो कि आज के समय में घग्गर हाकरा चैनल जिसको कहा जाता है, है ना। तो ये जो है सात नदियाँ हुआ करती थी। निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा सभ्यता का एक प्रमुख औद्योगिक नगर नहीं था? से फिर से, है ना, फिर से वही चीज, लोथल, चन्हुदाड़ो, हड़प्पा, कालीबंगा प्रमुख औद्योगिक नगर नहीं था, नहीं था। ठीक है, अभी कुछ देर पहले ही एक क्वेश्चन किया था मैंने जिसमें आपको मैंने एक लॉजिकल एक्सप्लेनेशन बताया था। राइट आंसर इसका क्या होगा guys? Option number, option number D होगा, कालीबंगा, कालीबंगा। ठीक है ना, ऑप्शन नंबर डी कालीबंगा ना। नेक्स्ट है, हड़प्पा सभ्यता, सभ्यता के संबंध में कौन सा कथन सही है? सही है। मानक हड़प्पा मुहरें यानी स्टैंडर्ड हड़प्पन सील्स मिट्टी से बनती थी। हड़प्पा के निवासियों को ना तो तांबे का ज्ञान था ना ही कांसे का। हड़प्पा सभ्यता ग्रामीण सभ्यता थी। हड़प्पा के निवासी कपास उगाते थे और उसका प्रयोग करते थे। Guys, which statement is correct? Correct statement कौन सा है? करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है? राइट आंसर इसका क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी कि हड़प्पा के निवासी उगाते थे कपास और उसका प्रयोग करते थे। एकदम सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। भाई कपास को ग्रीक्स लोग कहते हैं सिंडॉन, यानी कि सिंधु के इलाके में होने वाला सिंडॉन। सिंडॉन जो है वो लैटिन प्रोनाउंसिएशन में जाकर के बन गया सिटॉन, है ना। सिटॉन जो है वो गैलिक लैंग्वेज में जाकर के बन गया कॉटन, ठीक है ना, या कॉटन, और इंग्लिश में भी कॉटन ही बोला जाता है, ठीक है ना। तो सिटॉन या किटॉन से कॉटन बन गया, ठीक है ना। ना हड़प्पा का स्थल, हड़प्पा जो है, हड़प्पा कौन सी नदी के तट पर स्थित है? सरस्वती, सिंधु, ब्यास, रावी। आंसर होगा भाई इसका क्या? ऑप्शन नंबर डी, रावी नदी। मॉन्टगोमरी इलाके में रावी नदी के तट पर हड़प्पा स्थित है। भौतिक साक्ष्यों से प्राप्त हड़प्पा के लोगों की राजनीति कैसी थी? Secular federalist, theocratic federalist, oligarchic या थियोक्रेटिक यूनिटरी, ठीक है ना। तो क्या आंसर हो सकता है इसका? इसका आंसर क्या हो सकता है भाई? सेकुलर फेडरलिस्ट हो सकता है, थियोक्रेटिक फेडरलिस्ट हो सकता है, ऑलिगार्किक हो सकता है, थियोक्रेटिक यूनिटरी हो सकता है। तो गाइज याद रखिएगा, है ना, यहाँ पर थियोक्रेटिक, है ना, थियोक्रेटिक मतलब होता है, है ना, यहाँ पर थियोक्रेटिक मतलब लोकधर्मवादी, है ना, धर्मवादी। ये गूगल ने गलत ट्रांसलेट किया है, इसके लिए गूगल की तरफ से मैं आपसे क्षमा माँगता हूँ।
धर्मतांत्रिक, लोकतंत्र नहीं, धर्मतांत्रिक जो होता है, है ना, धर्मतंत्र, उसे कहते हैं थियोक्रेसी। क्या कहते हैं? थियोक्रेसी, ठीक है ना। तो गाइस धर्मतंत्र जैसा तो नजर नहीं आता है, सेकुलर जैसा और फेडरलिस्ट जैसा नजर नहीं आता है, ओलिगार्किक हो सकता है, राइट, हो सकता है, ठीक है ना। Right answer it may be कि वहां पर भाई देखो कहीं पर अगर हमें कोई भी, है ना, कहीं पर अगर ऑप्शन ई इसी में रहता ना कि इन, इनमें से, इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं, ठीक है ना, तो आंसर ऑप्शन ई होता, आंसर ऑप्शन ई होता, ठीक है ना। ये चीज हमेशा ध्यान रखिएगा क्योंकि ये और ये क्या है, ये बिल्कुल है ना, बिल्कुल हकीकत है कि हमें कुछ नहीं पता इनमें से कि किस प्रकार का था, राइट, इनमें से किस प्रकार का था, ओके। तो राइट आंसर ऑप्शन ई होगा अगर होगा तो, otherwise option C is the closest, closest answer. Now कौन सी हड़प्पा, राइट, हड़प्पा, हड़प्पा सभ्यता की एक विशेषता नहीं थी? दरवाजे खिड़कियां आमतौर पर साइड लेन का सामना करती हैं और शायद ही कभी मुख्य सड़कों पर खुलती हैं। घरों में आमतौर पर अलग स्नान क्षेत्र और प्रसाधन के क्षेत्र हुआ करते थे, ठीक है ना। किले की, है ना, किले या गढ़ में जो है वो दीवार थी, लेकिन निचले शहर की दीवार नहीं थी, ठीक है। दूसरी मंजिल से नालियों और पानी की ढलानों को अक्सर दीवार के अंदर बनाया जाता था, ठीक है ना। तो इसमें से राइट आंसर क्या है? हड़प्पन सोसाइटी का, राइट, हड़प्पन सोसाइटी का विशेषता कौन सा नहीं था? ओके ओके बताइए आंसर क्या होगा भाई इसका? Option number, option number D होगा कि ऐसा नहीं होता था कि दूसरी मंजिलों से नालियां जो है वो दीवार के अंदर बनाई जाती थी, एज इट इज जैसे रहता था वैसे ही बनाई जाती थी, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना, वैसे ही बनाई जाती थी। ओके, तो right answer option number, option number D होगा। हड़प्पा सभ्यता का टेराकोटा हल कहां पर पाया जाता है? मिट्टी का बना हुआ, टेराकोटा का बना हुआ एक हल, ठीक है ना। ओके ना, बिल्कुल बिल्कुल आयशा जी बिल्कुल सही आप कह रही हैं कि क्वेश्चन लेवल लगभग वैसा ही रहता है, ध्यान रखिएगा, लगभग वैसा ही रहता है। और लेकिन हाँ, इसमें आपको विशेष ध्यान ये रखना है कि एंशिएंट से जो है क्वेश्चंस यूजुअली फैक्चुअल रहेंगे, जैसे बीपीएससी में रहते हैं फैक्चुअल, वैसे ही क्वेश्चंस फैक्चुअल रहेंगे। मॉडर्न का लेवल थोड़ा सा बढ़िया हो जाएगा, ठीक है ना। और just be ready for you know this time, be ready for some tough questions also.
ऑलराइट, तो कहां से मिला है हमें भाई टेराकोटा का बना हुआ हल कहां से मिला हुआ है? तो ध्यान रखिएगा, राइट, टेराकोटा का बना हुआ हल हमें मिला हुआ है कहां से, है ना, राइट। तो इसका सही जवाब होगा option number, right, option number sorry C, ठीक है, कालीबंगा, राइट। अच्छा वैसे देखो बुक्स में आमतौर पर जो है वो बनवाली और है ना, बनवाली से हमें मिलता है हल, बनवाली, लेकिन कालीबंगा, बनवाली और लोथल इन तीनों स्थलों से, तीनों स्थलों से, ठीक है ना, टेराकोटा हल प्राप्त हुए हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। हालांकि एनसीईआरटी जो है, एनसीईआरटी इसको रिकॉग्नाइज करता है, जैसा कि मैंने बताया पुराना, है ना, पुराना, ओके, ध्यान रखिएगा। बनवाली में, अच्छा जो कालीबंगा में, कालीबंगा में जिनको कंफ्यूजन है तो मैं आपको बता दूं, कालीबंगा में हल से जोते गए खेतों के साक्ष्य मिलते हैं। बनवाली में, है ना, बनवाली में जो है वो हल से जोते गए खेत और मिट्टी के और मिट्टी के और स्टेटाइट के बनाए गए हलों के खिलौने मिलते हैं, ठीक है ना। तो तीनों जगहों से अलग-अलग प्रकार के, अलग-अलग प्रकार से हलों के साक्ष्य मिलते हैं, ठीक है। मोहनजोदाड़ो में घरों के निर्माण में कभी भी चूने गारे का प्रयोग नहीं किया गया। धौलावीरा में आवासों के निर्माण में पत्थर का इस्तेमाल कभी नहीं किया गया। कौन सा कथन जो है ये सत्य है, आपको बताना है कौन सा कथन जो है वो सत्य है, you have to tell, okay. Alright everyone, question ध्यान से पढ़िए और आंसर करिए फटाफट से। क्वेश्चन क्या कह रहा है भाई, पढ़ तो लिया आप सभी लोगों ने मेरे ख्याल से, है ना। तो दोस्तों इसमें कौन सा कथन सत्य होगा? ऑप्शन नंबर डी, है ना, कोई भी सत्य नहीं है। सुगंध, सुगंध शर्मा जी बिल्कुल, अगर बीपीएससी में बनवाली बताया है मतलब बीपीएससी जो है वो पुराने वाले एनसीईआरटी को कंसीडर कर रहा है, और पुराने वाले एनसीईआरटी को कंसीडर कर रहा है मेरे भाई, तो आपको भी वही मानना पड़ेगा, है ना। इसलिए मैंने तीनों ऑप्शंस एक्सप्लेन कर दिए, जो सही लगे, है ना, जो सही रखिए, मतलब जो आपको अच्छा लगे वो आंसर मारिए। इसका आंसर पचासवें का डी होगा भाई मेरे। घरों के निर्माण में कभी भी चूने के और गारे का प्रयोग नहीं किया गया, तो बिल्कुल गलत है। लाइम मोर्टार का प्रयोग तो होता था, होता था। और तो और stone was never used in the Dholavira. भाई मेरे धोलावीरा में तो सबसे बेहतरीन स्टोन का प्रयोग किया गया है, पत्थरों का प्रयोग सिर्फ और सिर्फ धोलावीरा में ही किया गया है। मिट्टी का प्रयोग कालीबंगा में किया गया है, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा।
किस प्रकार के विवाह में the payment of the bride price was a condition, यानी कि दुल्हन को पैसा दे करके खरीद लेना एक प्रकार से एक शर्त हुआ करती थी, ठीक है ना। आयशा जी एक्सप्लेन मैंने ऑलरेडी कर दिया कि गारे का, चूने के गारे का मतलब कि लाइम मोर्टार, चूने पत्थर के प्रयोग से ईंटें जोड़ने की कला मोहनजोदाड़ो में कभी प्रयोग नहीं की गई है, ये गलत बात है। This was used, this was used, ठीक है ना। इसी प्रकार धौलावीरा में, धौलावीरा इकलौती जगह है जहाँ पर पत्थरों के बनाए गए घर भी देखने को मिलते हैं, ठीक है ना। That is why option number second वाला जो स्टेटमेंट है वो भी गलत होगा। Okay, right answer option number D होगा, ठीक है आयशा जी। नाउ फिफ्टी फर्स्ट में आंसर ऑप्शन ए होगा भाई मेरे, असुर विवाह जो है, दरअसल में असुर विवाह यही होता था जहाँ पर आमतौर पर जो है सौदेबाजी के जैसा, सौदेबाजी करके जो है वधू को खरीद लिया जाता था, उसके फादर को कुछ पैसे वगैरह दे करके, है ना, लड़की को एक तरीके से परचेस कर लिया जाता था। That was the asur, that was the asur विवाह। ब्रह्म विवाह मतलब कि लड़की के फादर जो हैं वो जाकर के एक योग्य वर ढूंढते थे और उससे शादी करते थे, है ना, विद द ड्यू रेवरेंस। दैव विवाह मतलब क्या होता था, जहाँ पर ब्राह्मण के, है ना, ब्राह्मण के साथ ही, है ना, ब्राह्मण के साथ ही जो है वो विवाह करने की कोशिश रहती थी, या फिर जिसको ब्राह्मण डिजिग्नेट करे उससे। गंधर्व विवाह लव मैरिज होता था। प्रजापति विवाह जहाँ पर लड़के का फादर लड़की की तरफ जाता था, और आपका आर्ष विवाह जो होता था, आर्ष विवाह क्या होता था, आर्ष विवाह में आ, कुछ, है ना, एक पेयर ऑफ, है ना, एक पेयर ऑफ कोई भी gift, a pair of bull या पेयर ऑफ काउज, इसके बदले में एक्सचेंज करके शादी हो जाती थी, ठीक है ना। लेकिन असुर विवाह में आमतौर पर फोर्सफुली कि ये लोग पैसे फेंक दिया मुँह पर और, है ना, चल दिया ऐसा। ओके, ध्यान रखिएगा। Okay, that is going, that is going on now. Option number क्या होगा इसका, option number C, sorry option number A, asur विवाह। ऑलराइट नूपुर जी, मेरे ख्याल से यूपी वाला तो चल रहा है ऑलरेडी, है ना। आ, कौन सी साइट पेंटेड ग्रे वेयर से, यानी कौन सा स्थल पीजीडब्ल्यू, पीजीडब्ल्यू स्थल नहीं है, नहीं है। गिलौली खेड़ा, नोह, सॉरी क्या लिखा हुआ है, नोह, ठीक है ना, त्रिपुरी या सतवाली, ठीक है ना। तो इनमें से कौन सा जो है वो एक पीजीडब्ल्यू साइट नहीं है, एक पीजीडब्ल्यू साइट कौन सा नहीं है, ये आपको बताना है, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। क्या होगा भाई इसका, फटाफट से आंसर करिए। Which of the following is not a PGW site, ठीक है, गाइस? इसमें आई थिंक, uh, सारे के सारे लोकेशंस जो हैं ये आप लोगों के लिए नए होंगे, पर मैं आपको बता दूँ कि सतवाली जो है, है ना, सतवाली इसका सही जवाब होगा। ओके, सतवाली इसका सही जवाब होगा। हालाँकि अगर बात करें कि सतवाली जो है वो एग्जैक्टली है ना पड़ता कहाँ पर है, ओके, सतवाली जो है ये एग्जैक्टली पड़ता कहाँ पर है, तो this lies, okay, okay, this lies in the, uh, region of, right, in the region of the, uh, Maharashtra, right, Maharashtra mostly मेरे ख्याल से वेस्टर्न, uh, महाराष्ट्र के आसपास का जो इलाका है ना, मतलब, uh, उधर पड़ता है ये, ठीक है ना, उधर पड़ता है। दूसरी अगर बात करें है ना बाकी लोकेशंस के, तो गिलौली खेड़ा हो गया, नोह हो गया, त्रिपुरी हो गया। दोस्तों ये मध्य और उत्तर भारत के इलाकों में स्थित हैं, ठीक है ना, मध्य और उत्तर भारत के इलाकों में स्थित हैं, ठीक है ना। तो इसलिए आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी होगा, ऑप्शन नंबर डी होगा, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। तो गिलौली खेड़ा वगैरह जो है that is all found in this PGW sites, Noh, Gilauli Khera, Tripuri, सब कुछ, ठीक है ना। अ, खुशी जी, सतवाली गुजरात में नहीं है, सतवाली रत्नागिरी के नजदीक है, मेरे ख्याल से महाराष्ट्र में पड़ता है, शायद मुंबई के आसपास कहीं पर। प्रारंभिक वैदिक आर्यों का धर्म मुख्य रूप से क्या था भाई? भक्ति था, इमेज वर्शिप और यज्ञ, प्रकृति की पूजा और यज्ञ, प्रकृति की पूजा और भक्ति, क्या था? आंसर बताइए फटाफट से। प्रारंभिक वैदिक आर्यों का धर्म मुख्य रूप से क्या था? तो गाइस इनका सही जवाब क्या होगा? प्रकृति की पूजा और यज्ञ, या प्राकृतिक, ध्यान रखिएगा, प्राकृतिक शक्तियों की मानव रूप में पूजा। ये accurate, this is the accurate, sorry, accurate term, और यज्ञ, और यज्ञ। ऑलराइट, तो गाइस ये तो हो गया इस प्रश्न का सही उत्तर। अब ध्यान रखिएगा, कैस्पियन सागर के क्षेत्र से पलायन करने वाले लोगों को, माइग्रेट करने वाले लोगों को क्या कहा जाता था? द्रविड़, आर्य, यूरो एशियंस या अफ्रीकन्स। तो गाइज ये क्वेश्चन आई थिंक, uh, यूजलेस है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। वैदिक युग में स्त्री की स्थिति के संबंध में कौन सा कथन सत्य नहीं है? सत्य नहीं है। Okay, good evening Rajesh sir, very good evening sir. Uh, sir जुड़ चुके हैं हमारे साथ, बच्चों सभी लोग सर का स्वागत करें। महिलाओं ने एक सम्मानजनक स्थिति का आनंद लिया, या महिलाओं की स्थिति सम्मानजनक थी। प्रारंभिक वैदिक काल के दौरान महिलाओं ने धार्मिक विचार विमर्शों में भी हिस्सा लिया।
प्रारंभिक वैदिक काल के दौरान सती की प्रथा अज्ञात थी या प्रारंभिक वैदिक काल में कन्या के जन्म को नीची दृष्टि से देखा जाता था। तो इसका तो जैसे ही आप प्रश्न पढ़ते हैं आपको उत्तर का पता उसी वक्त चल जाता है। सत्य कौन सा नहीं है, तो ध्यान रखिएगा यहां पर ऑप्शन नंबर डी जो है सत्य नहीं है, ये सत्य नहीं है, ठीक है ना। दरअसल में सती की प्रथा जो है, यानी कि यहां पर सती को बताया गया है एक, एक सोशल एविल के तौर पर। तो सती कहा जाता था किसको? शुरुआत में सती शब्द का प्रयोग किया जाता था ऐसी स्त्रियों के लिए who were dedicated to their husbands, जो अपने पति के लिए बिल्कुल डिवोटेड हुआ करती थी, उनको सती कहा जाता था। तो सती के नाम पर जला देने वाला system early Vedic time period में नहीं था, बल्कि लेटर वैदिक में भी नहीं था। महिलाओं ने धार्मिक विचार विमर्श में हिस्सा लिया, बिल्कुल सही बात है भाई, ठीक है ना, बिल्कुल सही बात है। अगर आप वैदिक काल में अगर ओवरऑल देखें तो अपाला, घोषा, लोपामुद्रा, है ना, लेटर में देखेंगे तो गार्गी, मैत्रेयी, ये सब चले आते हैं, ठीक है ना। ये सब लेडीज जो हैं मानी जाती हैं कि इन सभी को, है ना, इन सभी को धर्म का और का बहुत जबरदस्त ज्ञान था और महिलाओं ने एक रेस्पेक्टफुल पोजीशन ऑब्वियसली रखी थी, ठीक है ना। तो that means option number D इसका जवाब होगा। हालांकि कन्याओं को दुहिता कहा जाता था। दुहिता के दो अर्थ होते हैं, एक तो जो गाय का दूध निकालती है वो दुहिता, और दूसरा जो संपत्ति को ड्रेन करती हैं, है ना, उसको भी दुहिता कहा जाता है। यानी कि जिनके आने से संपत्ति का बढ़ना, है ना, रुक जाए या संपत्ति घटने लगे, उसे भी दुहिता कहा गया है। Okay, the one who drains the wealth. Okay, तो इस प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि शायद कुछ दिक्कतें तो होती थी, पर बहुत ज्यादा कुछ नहीं कि नीचे दृष्टि से देखा जाए। राजसूय और वाजपेय, वाजपेय के समारोहों का उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? बताइए सर। वाज, राइट, राजसूय और वाजपेय यज्ञ जो हैं इनका उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद। आंसर प्लीज फटाफट से, सभी लोग आंसर करेंगे फटाफट से। क्या आंसर होगा इसका? देखो भाई, यज्ञों के, है ना, यज्ञों के बारे में अगर हम लोग जानते होंगे तो सभी को पता होगा कि यजुर्वेद एक ऐसा था जिसमें तरह-तरह के यज्ञ बताए गए हैं और उसी में राजसूय और वाजपेय का भी विवरण मिलता है। राजसूय जिनको पता होगा जिनको पता होगा कि कोरोनेशन यानी कि राज्याभिषेक के समय यह किया जाने वाला यज्ञ था, इसमें जो शामिल होने का इनविटेशन स्वीकार कर लेता था, ये मानते थे कि उसने अमुक व्यक्ति को जो यज्ञ करवा रहा है उसने उसे सम्राट के तौर पर स्वीकार कर लिया है, है ना, सम्राट के तौर पर, यानी कि उनके सुजरेनिटी के अंडर में रहेगा। और वाजपेय जो है ये उत्तराधिकार वाला रहता था, जिसमें एक बूढ़ा राजा है ना आमतौर पर रथ की दौड़ करवाता था और खुद जीतता था। कई बार तो ऐसे रेफरेंसेस मिलते हैं कि राजा जो है वो देखता था एग्जैक्टली कि भाई कौन ऐसा व्यक्ति है जो कॉम्पीट करने की ज्यादा कोशिश है, उसको बाद में रास्ते से हटा दिया जाता था, है ना। एनीवेज, बट वो ध्यान रखिएगा कि ये स्टैंडर्ड फीचर नहीं है, ठीक है ना। तो राइट आंसर क्या होगा इसका? ऑप्शन सी यजुर्वेद होगा, ठीक है ना। बाकी ऋग्वेद में क्या है, ऋचाएं हैं, सब जानते हैं। सामवेद में उन्हीं को गायन शैली में यानी लिरिकल स्टाइल में लिखा गया है। और अथर्ववेद में क्या है, लेटर वैदिक से जुड़ी हुई है ना, कुछ अनार्यों से जुड़ी हुई जो है टेंडेंसीज हैं, जादू टोने मंत्र वगैरह, है ना, जानवरों के इलाज से जुड़ी हुई बातें, ये सब। उत्तर वैदिक युग की कौन सी पुस्तक देश को पांच भागों में विभाजित करती है, ये भी आपको बताना है भाई सभी लोगों को फटाफट से। उत्तर वैदिक युग से जुड़ी हुई कौन सी पुस्तक ऐसी है जो कि देश को पांच अलग-अलग खंडों में विभाजित करती है, बताइए फटाफट से। आंसर इसका क्या होगा? आंसर क्या होगा इसका फटाफट से बताइए। देखिए इतना तो ध्यान रखिएगा, ये दरअसल में ईश उपनिषद है, ये ईसा लिखा हुआ है, ईश, ठीक है। इसका सही जवाब क्या होगा? राइट, इसका सही जवाब आ, अरे सर, इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी होगा। ऑप्शन नंबर बी ऐतरेय ब्राह्मण, है ना, ऐतरेय ब्राह्मण, शतपथ ब्राह्मण नहीं भाई। शतपथ ब्राह्मण जो है ये है ना आपके मुख में अग्नि लेकर के, है ना, या अग्निदेव का जो विस्तार है कहां तक, बिहार के इलाकों तक है ना, मिथिला के इलाकों तक जो है वो विस्तार कर दिया जाता है, उसके बारे में बताता है। और शतपथ ब्राह्मण ये भी कहता है कि ब्राह्मणों को भी कृषि करने का अधिकार है। और ऐतरेय ब्राह्मण है जो पांच हिस्सों में विभाजित करने की बात कहता है आर्यवर्त को, ठीक है, गॉट इट ना। निम्नलिखित शिल्पकारों में से कौन वैदिक काल में पवित्र धागा यानी कि यज्ञोपवीत पहनने का उत्तराधिकारी था? यज्ञोपवीत का अधिकारी बताइए फटाफट। यज्ञोपवीत का अधिकारी कौन था भाई? रथ निर्माता, सुनार, लोहार, बुनकर। आंसर है option number A, chariot maker.
Okay okay, alright everyone. तो चैरियट मेकर यानी कि, यानी कि जिसको आप जानते हो ना, सूत, सूत या रथकार कहा जाता था। रथकार जो है उसकी बड़ी इज्जत हुआ करती थी। रथ को चलाने वाला जो था, चैरिटियर जिसको कहते थे, उसको सूत कहा जाता था। सूत की भी काफी ज्यादा रिस्पेक्टफुल पोजीशन हुआ करती थी। दरअसल में ये जो बार बार दिखाते हैं टीवी सीरियल वाले महाभारत में, असली महाभारत में नहीं, टीवी सीरियल वाले महाभारत में जो दिखाते हैं कि सूत पुत्र कह दिया तो मतलब जैसे कोई दूसरी छोटी जाति का कोई व्यक्ति हो, इस प्रकार के। गाइस ऐसा कुछ भी नहीं होता था, याद रखिएगा। सूत जो है एक ऑफिसर, एक ऑफिसर होता था, यानी कि जैसा आप मानिए कि आज के जमाने का सिविल सर्वेंट हो गया है ना, उस प्रकार का उसका रेपुटेशन होता था। राजघराने के साथ वो उठक बैठक उनका रहता था, ठीक है ना, और उतनी ही रिस्पेक्ट रहती थी। सिर्फ राजपुत्रों की तुलना में वो कंसीडर कम किए जाते थे, ये बात भी फैक्ट है, ठीक है ना। Right answer option number A होगा। गोत्र की अवधारणा किस काल में स्थापित हुई भाई? ऋग्वैदिक, लेटर वैदिक, प्री मौर्यन और मौर्यन। आंसर सबको मालूम है, ऑप्शन बी लेटर वैदिक में गोत्र की अवधारणा आई है। गोत्र का मतलब क्या होता है, ध्यान रखिएगा, ये मतलब होता है the cow shed. Cow shed यानी कि जहाँ पर गाय, है ना, गाय रखी जाती हैं, बांधी जाती हैं, ठीक है ना। Basically it indicates the ancestral, right, ancestral linkage, यानी कि, यानी कि आपके जो, है ना, आपके जो पूर्वज हैं, पूर्वजों का संबंध दिखाता है कि अगर आपका गोत्र सेम टू सेम है, मतलब आप एक ही परिवार से संबंधित रहे होंगे वैदिक काल के भीतर, ठीक है ना। तो that is the right answer. Rigveda में सबसे महत्वपूर्ण भगवान कौन है? I don't think कि इसमें जवाब में समय लगना चाहिए, सबको पता है, ऑप्शन नंबर बी, इंद्र जो है वो सबसे महत्वपूर्ण भगवान माने जाते हैं। Most important god that is Indra, ठीक है ना। जरा कमेंट में बताइएगा कि इंद्र के लिए कितने ज्यादा मंत्र जो हैं वो समर्पित किए गए हैं। How many mantras are dedicated to Indra, बताइए। चिनाब नदी को वैदिक काल में किस नाम से जाना जाता था? चिनाब नदी को वैदिक काल में किस नदी के नाम से जाना जाता? गाइज इसके साथ साथ आप बाकी नदियों को भी ध्यान रख लीजिएगा सब लोग, ठीक है ना। सब लोग ध्यान रखेंगे भाई कि सिंधु को तो सिंधु ही कहते थे, ठीक है ना। सतलज को क्या कहते थे भाई? सतलज को कहते थे शतुद्री, ओके, और शुतुद्री, ठीक है ना। झेलम को क्या कहते थे? झेलम को कहते थे वितस्ता, ओके।
राइट। रावी को क्या कहते थे? रावी को कहते थे परुष्णी। क्या कहते थे? परुष्णी। व्यास को क्या कहते थे? कहते थे विपाशा। और बचा क्या? चेनाब, उसे क्या कहते थे? अश्किनी। चेनाब को कहते थे अश्किनी, ठीक है ना। तो guys right answer option number A होगा अश्किनी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस विधानसभा को नरिष्ट भी कहा जाता था, जिसका अर्थ है कि इस एक ऐसा संकल्प जिसे तोड़ा नहीं जा सकता। किस विधानसभा को, सोचो जरा, उस जमा, उस जमाने में भी परमानेंट हाउसेस का कॉन्सेप्ट एग्जिस्ट करता था। कौन सा हाउस जो है वो परमानेंट हाउस माना जाता था? कौन सा हाउस जो है वो परमानेंट हाउस माना जाता था? बताइएगा जरा फटाफट से, इसका सही आंसर क्या होगा आपके हिसाब से, क्विकली बताइए। उच्च सदन जो परमानेंट रहता है दोस्तों, परमानेंट रहता है, तो इसके लिए ध्यान रखिएगा, हमने पढ़ा होगा कि सभा, समिति, विदथ और गण। विदथ जो है वो बूढ़े लोगों का है ना, या बुजुर्गों का। गण जो है वो आर्टिसंस, आर्टिसंस का। समिति जो है वो आम जनता का। आम जनता बोले तो हाउस ऑफ कॉमन्स या हाउस ऑफ पीपल, लोकसभा है ना, लोकसभा, आम जनता यानी लोकसभा। और ये जो सभा है ये है ना, ये उच्च सदन जिसमें कि राज्यसभा जैसा, यानी कि है ना, राजा के है ना, राज परिवार के जो नजदीकी थे वो है ना, मंत्री वगैरह सब। तो दोस्तों राइट आंसर क्या होगा दरअसल में इसका ऑप्शन नंबर सी होगा। सभा को उच्च सदन या राज्यसभा जैसा माना जाता था। जैसे आज की तारीख में Rajya Sabha can not be dissolved, Rajya Sabha can not be dissolved, वैसे ही उस जमाने में सभा can not be dissolved. Ayesha ji, Rajya Sabha में आज की तारीख में किसे भेजा जाता है? बूढ़े लोगों को नहीं भेजा जाता, उसे भेजा जाता है जो सरकार के इतने नजदीकी होते हैं या राजनेताओं के इतने नजदीकी होते हैं जो कि चुनाव हारने के बावजूद भी उनको बिठाया जाता है संसद में। तो यही कुछ, यही कुछ उस जमाने में भी आप कंसीडर कर सकती हैं, ठीक है ना। नाउ कौन सा भारतीय चिकित्सा की उत्पत्ति से संबंधित है? ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद। आंसर बताइएगा जरा फटाफट से। भारतीय चिकित्सा की उत्पत्ति से संबंधित है कौन सा?
बिल्कुल पूजा जी, कुलीन लोगों की सभा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, है ना। अरे कोई दिक्कत नहीं आशा जी, कोई दिक्कत नहीं, आप मतलब बिल्कुल आराम से लिख सकती हैं भाई, ऐसे ये सब, ऐसे सब तो करना पड़ेगा ना, ऐसा नहीं होगा तो फिर क्लास में क्या एंजॉयमेंट रहेगा। एनीवेज, तो आंसर क्या होगा इसका? भारतीय चिकित्सा की उत्पत्ति किससे संबंधित है भाई? सभी लोगों को मालूम होगा कि, है ना, इसका आंसर क्या होगा? अथर्ववेद होगा। दरअसल में अथर्ववेद, गाइस कंफ्यूज मत हो जाइएगा एक चीज से, एक चीज से किससे, कि ऋग्वेद का उपवेद जो है वो दरअसल में आयुर्वेद है, पर भारतीय चिकित्सा की उत्पत्ति अथर्ववेद से क्यों मानी जाती है? क्यों मानी जाती है? क्योंकि आयुर्वेद एक बाद की रचना है, अथर्ववेद आयुर्वेद से पहले लिखा। उपवेद, जितने भी उपवेद हैं दोस्तों, सारे उपवेद बहुत बाद में लिखे गए हैं, है ना। और वेद जो अथर्ववेद है, इसके, इसके, जो है, है ना, संहिता के भीतर ही आपको इंडिजिनस मेडिसिनल सिस्टम से जुड़े हुए काफी सारे, काफी सारे जो हैं, हाइम्स या ऋचाएँ जो हैं वो हमें प्राप्त होती है, ठीक है, इसलिए आंसर डी होगा। पासे का खेल किसकी रस्म का हिस्सा था भाई? अग्निष्टोम यज्ञ का, ओके, अग्निष्टोम यज्ञ का होता था हिस्सा, या फिर अश्वमेध यज्ञ का, या फिर राजसूय यज्ञ का, या फिर वाजपेय यज्ञ का हिस्सा होता था। बताइए फटाफट से इसका सही जवाब क्या होगा। तो गाइस इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, राजसूय यज्ञ। क्या होगा? राजसूय यज्ञ, ठीक है ना। तो ध्यान रखिएगा, this is the right answer, okay, राजसूय यज्ञ सबको पता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गायत्री मंत्र किसे समर्पित है भाई? इंद्र को, अदिति को, गायत्री को या सावित्री को? राइट, क्या होगा इसका सही जवाब? गायत्री मंत्र किसे समर्पित है? तो गायत्री मंत्र जो है, गायत्री मंत्र समर्पित है सावित्री, है ना, सावित्री। गाइज ये सावित्री जो लिखा हुआ है सुनने में लगता है मानो किसी स्त्री का नाम हो, किसी महिला का नाम हो, लेकिन दरअसल में ये क्या है? ये सावित्री नहीं है। देखो संस्कृत में जरा से अंतर से, एक मात्रा के अंतर से कैसे मेल टू फीमेल हो जाता है, ध्यान रखिएगा।
सावित्री अगर कहा जाएगा, अगर सावित्री कहा जाएगा, है ना, सॉरी सावित्री कहा जाएगा तो ये होगा स्त्री, ये होगा स्त्री। और सवित्री कहा जाएगा अगर सवित्री तो ये होगा पुरुष, ठीक है ना। और सवित्री का मतलब होता है सूर्य, सूर्य। अंतरिक्ष में स्थित, अंतरिक्ष में स्थित जो सूर्य देवता है, ध्यान रखिएगा बारह आदित्य माने गए हैं। कितने आदित्य माने गए हैं? बारह आदित्य। तो जो अंतरिक्ष में स्थित आदित्य हैं उनको कहा जाता है सवित्र। क्या कहा जाता है? सवित्र। उनके लिए गायत्री मंत्र की रचना की गई है। ध्यान रखिएगा इस बात को, गायत्री माता के लिए नहीं बल्कि सवित्री सूर्य देवता के लिए। ये गायत्री माता वाला जो कॉन्सेप्ट है ये थोड़ा लेट आया है, हालाँकि आज की तारीख में हर कोई यही मानता है कि गायत्री, लेकिन आंसर आपको सवित्री मानना है। बाढ़ की कथा जिसमें दिव्य मछली को मनु को बचाने वाला बताया गया है, ये विस्तार से वर्णित कहाँ किया गया है? वाजसनेयी संहिता, ऋग्वेद संहिता, शतपथ ब्राह्मण, ऐतरेय ब्राह्मण। ये बाढ़ वाली स्टोरी जो है वो बाइबल में भी है और बाकियों में भी है, वहाँ पर भी है ना उठा करके डाल दी गई है। तो बताइएगा जरा इसमें कहाँ से लिया गया है बाढ़ वाली स्टोरी को, बताइएगा सर। बाढ़ वाली स्टोरी जो है ये कहाँ से उठाई गई है, कौन से जो है ग्रंथ में बताई गई? ओके गाइस, इसका सही आंसर क्या होगा चलिए देखते हैं। तो आंसर ऑप्शन नंबर क्या होगा? सी होगा, शतपथ ब्राह्मण होगा, ठीक है ना, शतपथ ब्राह्मण। ओके अपराजिता जी, अपराजिता जी इतिहासकारों ने इसको सवित्री के लिए है ना, ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यम, क्या कहता है? तत्सवितुर्वरेण्यम, है ना। ओके ध्यान रखिएगा, इसीलिए यहाँ पर गायत्री की पूजा नहीं की गई है बल्कि सवित्री की पूजा की गई है। ओके ध्यान रखिएगा। आंसर ऑप्शन नंबर सी होगा, शतपथ ब्राह्मण होगा। इसमें मेंशन किया गया है कि बाढ़ आई है और उसमें है ना आपके मत्स्य अवतार वगैरह की बात की गई है सबसे पहले। ऋग्वेद संहिता किस शाखा से संबंधित है भाई? तो आज की तारीख में देखो ऋग्वेद के कई सारे रिसेंशन, कई सारी शाखाएँ होती थी पहले। शाखाएँ मतलब कि अलग-अलग तरीके से उसका वाचन किया जाता था। आज के समय में कौन सी शाखा सबसे अधिक प्रचलित है, है ना? सवनका, अश्वलायन, सांख्यायन या फिर साकल, ठीक है ना। तो इसका सही जवाब क्या होगा बताइए फटाफट से।
राइट आंसर क्या होगा इसका एवरीवन? तो ध्यान रखिएगा इसका right answer option number C होगा, साकल। इसको सकल लिखा गया है बट ये होता है शाकल, शाकल, नॉट साकल, साकल नहीं। ये इंग्लिश में ऐसा लिखा जाता है बट हिंदी में शाकल बोलते हैं इसको, ठीक है ना। So that is the right answer, okay, that is the right answer, Shakala. उपनिषद काल के राजा अश्वपति किसके शासक थे? ये क्वेश्चन BPSC में आने की उम्मीद बहुत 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 कम है, है ना, बहुत कम है, लेकिन इन केस अगर पूछ लिया गया तो फिर क्या करेंगे, है ना, अगर पूछ लिया गया तो क्या करेंगे? तो गाइस ध्यान रखिएगा, तब अगर पूछ लिया गया तो इसका आंसर आपको क्या मार्क करना है? आंसर आपको मार्क करना है ऑप्शन नंबर ए, कैकेय, कैकेय। तो ध्यान रखिएगा ये कैकेय और पान, आ, गांधार, कैकेय जो है ये माना जाता है कि जो भरत है ना, भरत, भरत का ननिहाल माना जाता है, भरत का ननिहाल। और गांधार जो है वो शत्रुघ्न का ननिहाल माना जाता है, है ना। तो ध्यान रखिएगा कि ये दरअसल में है ना, कैकेय ये व्यास नदी के तट पर, तट पर बसा हुआ स्थल था, राज्य था उपनिषद काल का, ठीक है ना, उपनिषद काल का। ओके ना, निम्नलिखित वैदिक देवताओं में से कौन अवेस्तन भगवान, अवेस्तन भगवान यानी पारसियों के, है ना, पारसियों के देवता, पारसियों के देवता अहुर माजदा से मिलता जुलता है। अहुर माजदा से कौन मिलता जुलता है, ठीक है ना, बताइए जरा, अहुर माजदा से मिलता जुलता देवता कौन सा है? तो गाइस याद रखिएगा, याद रखिएगा जैसे आ, हम लोग मान लेते हैं कि, है ना, मान लेते हैं कि आपके ग्रीक माइथोलॉजी में ज्यूस हो गया, है ना, ग्रीको रोमन माइथोलॉजी का जो है वो ज्यूस हो गया, ठीक है ना, या इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो अहुर माजदा हो गया पर्शियन माइथोलॉजी का, या इंडिया में जो इंद्र हो गया, इंद्र हो गया, ठीक है ना। दरअसल में ये सबके सब जो है ना, सबके सब जो है ये इंद्र के, राइट, इंद्र के ही, यहां तक कि शुरुआत के तो बहुत सारे लिटरेचर में इंद्र को, इंद्र को ही वरुण से कंसीडर किया गया है, लेकिन धीरे-धीरे है ना 10वीं 11वीं शताब्दी तक आते आते वरुण एक सेपरेट गॉड बन चुके थे और इंद्र एक सेपरेट गॉड बन चुके थे। अहुर माजदा का एट्रीब्यूट जो है वो इंद्र से मिलता जुलता है, तो पारसी देवताओं में अहुर माजदा का वही स्थान जो इंद्र का स्थान है। मनुस्मृति के भाष्यकार किसे कौन थे? सहायक, सॉरी, इसका नाम है असहाय, असहाय, विश्वरूप, भट्ट स्वामी या मेधातिथि। मेधा तिथि किसे माना जाता है कि ये मनुस्मृति के भाष्यकार हुआ करते थे? आंसर बताइएगा फटाफट से सभी लोग। मनुस्मृति के भाष्यकार कौन थे भाई? गाइस मनुस्मृति के भाष्यकार का नाम आप सब लोग जानते होंगे फटाफट। ओके, तो सही जवाब होगा इनका मेधातिथि। बहुत मशहूर है भाई, मेधातिथि ने मनुस्मृति पर भाष्य लिखा था, ठीक है ना। मेधा, मेधातिथि ने मनुस्मृति पर भाष्य लिखा था, ठीक है ना। D is the right answer. Buddha ने परिनिर्वाण कहां प्राप्त किया? बोध गया, कुशीनगर, राजगृह, वैशाली। बुद्ध ने महापरिनिर्वाण कहां प्राप्त किया? तो यार बहुत सिंपल सा छोटा सा क्वेश्चन है कि ध्यान रखिए, कुशीनगर जो कि मल्ल महाजनपद का, मल्ल महाजनपद की एक राजधानी थी, एक राजधानी थी, वहां पर है ना, वहां पर बुद्ध ने निर्वाण प्राप्त किया। और मल्ल महाजनपद की दूसरी राजधानी, दूसरी राजधानी वो थी पावापुरी। वहां पर, वहां पर महावीर ने जो है निर्वाण प्राप्त, ठीक है ना। तो ये चीज आप लोगों को ध्यान रखना है। ज्योतिष पर पहली पाठ्य पुस्तक, first text book on the Jyotish, that was written by Panini, Patanjali, Katyayan या भृगु। बताइए सर, ज्योतिष पर पहली पाठ्य पुस्तक लिखने का कार्य किसने किया था? बताइए। तो दोस्तों इस पर आप लोगों को ध्यान रखना है एक चीज, वो ये है, बहुत बढ़िया, वो ये है कि पाणिनि सब जानते हैं कि ग्रामर है ना, या व्याकरण है ना, व्याकरण ये व्य है, पतंजलि योग, कात्यायन काम और भृगु जो है, भृगु ये हुए ज्योतिष, ये ज्योतिष, ठीक है ना। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी होगा भृगु। हालांकि याद रखिएगा कि ज्योतिष जो है ये वेदांग माना जाता था। क्या माना जाता था? वेदांग माना जाता था। और this was not the astrology, not the astrology but astronomy. तो इंडिया में वैदिक काल में ज्योतिष का मतलब एस्ट्रोलॉजी नहीं होता था, एस्ट्रोलॉजी नहीं होता था, एस्ट्रोनॉमी होता था, इसलिए आप कंफ्यूज्ड मत होइएगा बिल्कुल। भारत के राज्य चिन्ह में सत्यमेव जयते शब्द का कहां से लिया गया है? तो मुंडक उपनिषद से लिया गया है यार, सबको मालूम है, बच्चा बच्चा जानता है, मुंडक उपनिषद से लिया गया है। महान विधिदाता Great law giver of the ancient times, Vatsyayan, Ashoka, Manu, Panini. Right, क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी होगा, मनु। आजकल काफी ट्रेंड सा चला हुआ है, है ना, खासकर मनुस्मृति के बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिनको कि बड़ा ही अब्यूजिव कंसीडर किया जाता है और उसको जलाने वलाने का सिस्टम भी थोड़ा सा शुरू हो गया था बीच में, और आज तो अब्यूज करने का सिस्टम भी काफी ज्यादा चलता है। हालाँकि ध्यान रखिएगा कि मनुस्मृति जो है अपने टाइम की, आज की नहीं, आज की नहीं, अपने टाइम की लॉ बुक थी। और गाइज कोई भी किताब हो, कोई भी किताब हो, ऐसी किताब जो कि कानून से संबंधित हो, हर एक कानून किसी न किसी समय काल के हिसाब से सही होता है। समय बदलने के साथ साथ इंसान की फितरत, इंसान का चरित्र और उसका, उसका स्थान भी बदलता है, जिसके वजह से कानून भी बदलने पड़ते हैं। तो इसलिए किसी पुरानी चीज को, चाहे वो कोई भी स्मृति हो, कुछ भी हो, उसको आज के परिप्रेक्ष्य में काउंट करना is a not so logical thing. Okay, तो राइट आंसर ऑप्शन सी मनु। 1400 ईसा पूर्व में एक शिलालेख जो वर्णन करता है कि वैदिक देवताओं को एशिया माइनर में, है ना, राइट, किसको वर्णन करता है? वैदिक देवताओं को। तो वो एशिया माइनर में कहां पाया गया था? एशिया माइनर में कौन सी जगह पर 1400 ईसा पूर्व का एक इंस्क्रिप्शन मिला हुआ है? सिलिसिया में, बोगस्कोई में, हित्ताई में या यूफ्रेटाइट में? कहां पर बताइए सर, कौन सी जगह पर मिला हुआ है? बताइए फटाफट से क्या आंसर होगा इसका। ऑलराइट एवरीवन, तो राइट आंसर इसका क्या होगा भाई? राइट आंसर होगा इसका, राइट, राइट आंसर होगा इसका option number, right, option number B Boghazkoi. Okay, Boghazkoi सबको मालूम है। ओके, बोगोस्कोई। उत्तर वैदिक काल में कराधान और राजस्व प्रशासन की व्यवस्था के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? बसे हुए जीवन और स्थिर कृषि के कारण अधिशेष का उत्पादन हुआ, जिससे राजा करों के रूप में एकत्र कर सकता था। राजा को बलि, है ना, बलि और शुल्क के रूप में लोगों से नियमित योगदान मिलता था। भूमि की उपज का छठवां भाग राजा को देय होता था। भगदुख नाम का अधिकारी उपज का हिस्सा, जो राजकीय हिस्सा होता था, उसे एकत्र करता था। ठीक है ना। कौन सा कथन सही नहीं है? राइट, कौन सा कथन सही नहीं है? ऑलराइट, आंसर बताइएगा फटाफट से क्या होगा इसका। Which of the following is not correct? Not correct. Okay, तो गाइज <clears throat> ध्यान रखिएगा यहाँ पर कि भूमि के उपज का छठवां भाग राजा को देता था, ये चीज तो बिल्कुल क्लियर नहीं है, right. One by six was the rate of the taxation, that was not very clear, that was not very clear, okay, not very clear. अच्छा, इस पर एक चीज आपको और भी ध्यान रखना है, फिर होता क्या था एग्जैक्टली? तो गाइज ये कोई फिक्स वैल्यू नहीं थी, but it ranged, it ranged between one by tenth to one by eighth usually and sometimes as high as one by fourth also, ठीक है ना। हालाँकि एक बटे आठवां हिस्सा, एक बटे दसवां हिस्सा से लेकर के एक बटे आठवां हिस्सा तक चलता था। कई सारे रेफरेंसेस मिलते हैं कि जहाँ पर एक बटे चौथाई हिस्से तक भी दे होता। सो इट वाज वेरिएबल, कहने का मतलब ये it was variable, right, it was variable. So that's why answer option number C होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से कौन उत्तर वैदिक काल में जनजातीय सभाओं के धीरे धीरे कमजोर होने का एक कारण नहीं था? रॉयल पावर में वृद्धि, बड़े क्षेत्रीय राज्यों में आम लोग अपनी बैठकों में भाग लेने के लिए लंबी दूरी की यात्रा नहीं कर सकते थे। अब असेंबलियों ने जो है वो एक कुलीन चरित्र हासिल कर लिया था जिसके उनकी प्रभावशीलता को छीन लिया, और उन्होंने अपने कुछ गतिविधियों को रत्नी नाम के अधिकारियों को, है ना, अधिकारियों को आत्मसमर्पण, मतलब यानी कि सौंप दिया, अपनी कुछ कार्यों को रत्नी नाम के अधिकारियों को सौंप दिया। तो कमजोर होने का कारण कौन सा नहीं था, कौन सा नहीं था बताइए क्या होगा इसका सही जवाब फटाफट से। तो भाई उत्तर वैदिक काल में जनजातीय सभाओं के धीरे धीरे कमजोर होने का एक कारण नहीं था। तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर, यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि सबसे, है ना, सबसे एग्जैक्ट आंसर क्या होगा, सबसे एग्जैक्ट आंसर क्या होगा भाई, अपनी कुछ गतिविधियों को रत्निन नाम के नए अधिकारियों को समर्पित कर दिया। That is the right answer, that is the right answer. कई लोगों को लगेगा कि ए इसका सही जवाब होगा, या कई लोगों को लगेगा बी होगा। गाइस याद रखिएगा, शाही शक्ति में वृद्धि की वजह से तो, तो इससे तो भाई जबरदस्ती, अब आप खुद सोचो, अब आप खुद सोचो, मान लिया कि केंद्र सरकार को जबरदस्त शक्तियाँ मिल जाती हैं, बहुत पावरफुल लीडर्स हो जाते हैं, तो क्या वो राज्यों की इज्जत करेंगे क्या, या स्टेट लिस्ट की या बाकी चीजों की इज्जत करेंगे क्या? नहीं करेंगे, है ना, नहीं करेंगे। ओके, तो that is why option number A तो बिल्कुल रीजन रहेगा। अब इलाका सपोज इतना बड़ा हो गया कि 700-800 किलोमीटर का इलाका फैल गया है, आपको लगता है कि गाँव के या, अ, उस इलाके के सारे लोग बैठक करने के लिए जाएँगे राजा के दरबार में?
बिल्कुल नहीं जाएंगे। लंबी दूरी के चलते काफी ज्यादा लोग, लोगों का जाना कम हो गया। अरे यार, आज के तारीख में आप सोचो, उत्तर प्रदेश जैसे राज्य में पश्चिमी उत्तर प्रदेश के जनता की डिमांड रहती है कि मेरठ में हाईकोर्ट का एक, एक बेंच लगवाइए। क्यों? क्योंकि उनको इलाहाबाद यानी प्रयागराज जाना पड़ता है, जो उनके लिए बड़ी ही मुसीबत का कारण बनता है। तो जब आज की तारीख में इतनी दिक्कत है तो उस जमाने में सोचो 200-250 किलोमीटर का सफर तय करना कितना मुश्किल रहा होगा, है ना। That's why this is the reason, this is the reason, this is the reason, this is not the reason. D is the right answer, D is the answer. उत्तर वैदिक अधिकारियों का निम्नलिखित में से कौन सा विवरण सही नहीं है? राइट, कौन सा विवरण सही नहीं है बताइएगा। भगदूक यानी कर संग्रहकर्ता, छत्री यानी चैम्बरलेन, अक्षव यानी जुआ अधीक्षक या सुपरिटेंडेंट ऑफ गैम्बलिंग, अधिकारी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस, राइट। तो इसमें से कौन होगा इसका सही जवाब? <clears throat> कौन सा विवरण सही नहीं है? आंसर बताइएगा फटाफट से। Which state, uh, which description is not correct? Which description is not correct? All right, तो दोस्तों आंसर क्या होगा? आंसर होगा option number, option number C, Akshwapa. Okay, Akshwapa. Okay, that is the right answer. Alright everyone, Akshwapa इसका सही जवाब होगा, क्योंकि अक्षवापा का जो पोजीशन था, अक्षवापा का जो पोजीशन था, this was not related to the right, this was not related to the uh, management of the uh, gambling, okay, management of the gambling, but ध्यान रखिएगा कि अक्षवापा जो होता था ना, अक्षवापा जो होता था ये मोस्टली uh, हिसाब किताब से रिलेटेड काम करता था, वो भी लोअर लेवल पर। ओके, प्रारंभिक वैदिक काल की प्रशासनिक व्यवस्था के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? तो राजा को कई पदाधिकारियों द्वारा सहायता प्रदान की जाती थी, जिसमें दो सबसे महत्वपूर्ण पुरोहित और सेनानी थे। ग्रामणी केवल नागरिक उद्देश्यों के लिए ग्राम का मुखिया था। किले और गढ़ पूर्वपति के अधीन थे, या समाज में संगठन प्रदान करने के लिए, है ना, समाज में संगठन प्रदान करने के लिए वैदिक, है ना, पूर्व वैदिक काल की व्यवस्था जो है वो लागू की गई थी, ठीक है ना। तो कौन सा इसमें सही नहीं है? सही नहीं है आंसर। एटीएथ क्वेश्चन का राइट आंसर आपके हिसाब से क्या होगा? फटाफट से आंसर बताइए जल्दी जल्दी सभी लोग।
ऑल राइट, तो गाइस इसका राइट आंसर क्या होगा भाई? इसका राइट आंसर होगा right option number, right option number B. Okay, Gramani was the head of the village only for civic purpose. तो क्या क्रिमिनल पर्पस के लिए कोई और था क्या? ऐसा बिल्कुल नहीं है, ठीक है ना। सिविल और क्रिमिनल दोनों मामलों के लिए ग्रामणी ही गांव का मुखिया होता था, ठीक है ना। So that is why this is the answer, this is the answer. Okay, और दूसरी बात, वैदिक, अर्ली वैदिक काल में समाज की, है ना, समाज की प्रशासनिक व्यवस्था और सामाजिक व्यवस्था दोनों आपस में जुड़े हुए थे मेरे भाई। तो कभी भी कंफ्यूज मत होइएगा। क्यों, जरा ध्यान दीजिएगा इस पर, है ना, इस पर ध्यान देंगे कि अगर हम सबसे छोटे इकाई की बात करें तो उसके अध्यक्ष को कहते थे कुलप, कुलप यानी हेड ऑफ द फैमिली, ठीक है ना। कुलप एक पॉलिटिकल पोजीशन भी था और एक सोशल पोजीशन भी था। ग्रामणी क्या कहते थे उसके ऊपर? ग्रामणी, पॉलिटिकल पोजीशन भी और सोशल पोजीशन भी, है ना। विशपति, विशपति तो पॉलिटिकल और सोशल, राजन पॉलिटिकल और सोशल, ठीक है ना। क्योंकि याद रखिएगा कि इनका समाज जो था प्रारंभिक वैदिक काल में कबीलाई समाज था, ट्राइबल सोसाइटी। और ट्राइबल सोसाइटी मतलब क्या? सोसाइटी और पॉलिटिक्स आपस में गुथे हुए थे, अलग-अलग नहीं थे। दिमाग से आंसर देना है। रीत की ऋग्वैदिक अवधारणा किसको दर्शाती है? प्रकृति में प्रचलित ब्रह्मांडी आदेश या कानून, नैतिक, है ना, नैतिक और यहां पर है ना, दोनों हिंदी में नैतिक ही है, एथिकल और मोरल आदेश जो है, बोथ ए एंड बी, या फिर सभी देवताओं का एक में समामेलन, ठीक है ना। तो रीत की ऋग्वैदिक अवधारणा किस चीज को दर्शाती है? रीत का क्या मतलब होता है? आप सभी लोग जानते होंगे कि वरुण जो है, वरुण को रीतस्य गोप कहा जाता है। क्या कहा जाता है? रीतस्य गोप, ठीक है। रिमझिम जी, जल्दी का काम शैतान का काम, ठीक है ना। तो जब तक सही तरीके से एक्सप्लेनेशन नहीं दिया जाएगा तब तक तो आप बिल्कुल परेशान मत होइए, है ना। क्वेश्चन को जंप कर करके कोई मतलब नहीं है, ठीक है ना। अब तो कम से कम थोड़ा सा हमें समय देना ही पड़ेगा, अब नहीं देंगे तो चार दिन में एग्जाम है, फिर क्या करेंगे, है ना। तो इसका सही जवाब क्या होगा? तो गाइस इसका सही जवाब है, राइट, इसका सही जवाब option number, right, option number A होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए होगा। कॉस्मिक ऑर्डर, कॉस्मिक ऑर्डर जो है उसे कहा जाता है रीत। एथिकल और, एथिकल और मोरल ऑर्डर को कहा जाता था नीति, है ना। तो रीति और नीति ये दो अलग-अलग चीजें हैं मेरे बच्चों, ध्यान रखिएगा सब लोग, ठीक है ना। रीति जो है कॉस्मिक ऑर्डर और नीति जो है वो एथिकल और मोरल ऑर्डर।
किसके मुखिया को गहपति, है ना, गणपति या ज्येष्ठ कहा जाता था? किसके मुखिया को? परिवार के मुखिया को, जनजाति जनजाति गणराज्य के मुखिया को या सभा के मुखिया को? तो गाइस ध्यान रखिएगा यहाँ पर किसके मुखिया को ज्येष्ठ कहा जाएगा या गणपति कहा जाएगा या गहपति कहा जाएगा, ठीक है ना। इस तरह के अलग अलग इस प्रकार के क्वेश्चंस हैं, ठीक है ना। तो गाइस इसका सही जवाब क्या होगा? राइट, इसका सही जवाब होगा राइट ऑप्शन नंबर, एक सेकंड, ऑप्शन नंबर ठीक है सी। गण मतलब क्या होता था? याद रखिएगा ट्राइबल रिपब्लिक्स, ट्राइबल रिपब्लिक्स याद है कि नहीं कुछ? गणतंत्र, है ना, गणतंत्र, है ना, गणतंत्र मतलब कि रिपब्लिक, है ना, रिपब्लिक सिस्टम ऑफ गवर्निंग। तो ट्राइबल रिपब्लिक मतलब गणतंत्र। तो गणराज्य यहाँ पर जो शब्द दिख रहा है उसके हिसाब से आपको आंसर ऑप्शन नंबर सी, गणपति यानी ट्राइबल्स के चीफ, उनको ज्येष्ठ यानी कि सबसे मेन जो रूलर है उसको ज्येष्ठ, ठीक है ना, याद रखिएगा। हम लोग बस दो क्वेश्चंस और करेंगे, 85 क्वेश्चन पर मैं क्लोज कर दूँगा क्योंकि आपकी साइंस की क्लास भी शुरू हो चुकी है। I can understand, don't worry. दिक आर्यों की भांति प्राचीन काल में भी यज्ञ की प्रथा का पालन किया जाता था, ठीक है ना। ये दिक जो लिखा है ये वैदिक है ना, तो वैदिक आर्यों की तरह प्राचीन काल में यज्ञ की प्रथा कहाँ पर होती थी? रोमन संस्कृति में, यूनानी संस्कृति में, ईरानियों में या उपरोक्त सभी में? तो सही जवाब इसका क्या होगा फटाफट से बताइएगा जरा guys. What will be the right answer to this question everyone? तो दोस्तों इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब होगा राइट ऑप्शन नंबर सी, ईरानी। क्योंकि हमें मालूम है कि ईरानियों की व्यवस्था दरअसल में वैसी ही व्यवस्था थी जैसी कि जैसी की व्यवस्था किसकी थी भाई? जैसी व्यवस्था आर्यों की थी। यहाँ तक कि ईरान शब्द जो है वो आर्यन शब्द का ही अपभ्रंश माना जाता है। कौन सा जनपद ईसा पूर्व छठी शताब्दी में गणतांत्रिक राज्य था? तो आपके बिहार में ही वज्जी जो है, है ना, वज्जी ये एक गणतांत्रिक राज्य था, सब जानते हैं। आठ प्रमुख गणतंत्रों का एक समूह होता था। इसके अलावा विदेह, इसके अलावा अगर देखा जाए तो मल्ल, इसके अलावा देखा जाए तो आपके आ, मेरे ख्याल से लुम, है ना, कपिलवस्तु, यानी शाक्य, ये सब के सब क्या हैं? ये सब के सब गणतंत्र हुआ करते थे, सबके सब गणतंत्र हुआ करते। वैशाली में विश्व का प्रथम गणतंत्र किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो वैशाली में कौन सा वंश शासन करता था भाई? मौर्य वंश, नंद वंश, लिच्छवी या गुप्त? राइट आंसर क्या होगा? लिच्छवी होगा। सबको पता होना चाहिए। Answer option number C Licchavi, option number C Licchavi. ठीक है, तो गाइज आज का सेशन जो है वो थोड़ा लेट से शुरू हुआ था, बट आई होप कि आप लोगों ने फिर भी काफी बेहतर तरीके से इस सेशन को सीखा होगा, देखा होगा और लर्न किया होगा, एंजॉय किया होगा। तो दोस्तों अभी मैं सेशन को यहीं पर क्लोज कर रहा हूं। बाकी के जो क्वेश्चंस हैं I will be including those questions in the upcoming part, यानी कि जो कल हम लोग सेकेंड पार्ट करने वाले हैं उसमें मैं इंक्लूड कर लूंगा। ठीक है, सो मेक इट श्योर कि कल आप इसको इसी टाइम पर अटेंड करना ना भूलें। तब तक के लिए नमस्कार सभी को, बहुत बहुत धन्यवाद और, uh, all the best to everybody. Right, सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। टेक केयर गाइस। अगर सेशन आपको लाइक, uh, मतलब लाइक करने लायक लगा हो या तो प्लीज लाइक वगैरह कर दीजिएगा और शेयर भी करिएगा ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इसको देख सकें और ज्यादा से ज्यादा लोग सीख सकें। धन्यवाद सभी लोगों को, बहुत बहुत टेक केयर।